Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is jee live daily 3.0, जहां पर आज हमारा फिर से है लेक्चर नंबर 5 ऑफ parabola और हम यहाँ पे अपने टेंजेंट्स के डिस्कशन को आगे बढ़ाने वाले हैं। इनफैक्ट टेंजेंट्स के डिस्कशन को कंप्लीट करने वाले हैं in this particular session. I hope सारे बच्चे यहाँ पर हमारे साथ में जो कनेक्टेड है उनको पता होगा कि यहाँ पर इसके पहले एक सेशन मेरा हो चुका है on, just a second, just a second, just a second, just a second, I think there is some video playing in the back. Actually यही वीडियो था जो यहाँ पर अभी चल रहा है। ऑलराइट, ग्रेट। सो बच्चों यहाँ पर आपका इसके पहले भी मैंने एक बजे एक सेशन लिया था। I hope सभी बच्चों को यहाँ पर नोटिफिकेशन राइट टाइम मिल चुका होगा। अ, तो हमने वहां पर टेंजेंट्स के डिस्कशन को इनिशिएट कर दिया था और उसी को हम यहाँ पे अब अपने इस लेक्चर में आगे बढ़ाने वाले हैं। एंड इनफैक्ट मैं आपका एक सेशन और आज लूंगा which will be at 9 P M, uh, जिसके अंदर हम अपने नॉर्मल के डिस्कशन को भी इनिशिएट कर पाएंगे। Uh, और ये मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे इनिशियली, uh, नवंबर मंथ में कुछ, uh, सेशंस मिस कर दिए थे। सो I wanted कि आपके यहाँ पे सिलेबस जो है, जो हमारा प्लान है, उसके अकॉर्डिंग राइट टाइम फिनिश हो जाए। So I am taking few additional sessions of JEE live daily and I guess यहाँ पर सारी टीम आपके साथ में यहाँ पे जो कनेक्टेड है वो डेडिकेटेडली आपके साथ में सारे सेशंस ले ही रही है। तो आपको यहाँ पे बेनिफिट तो यहाँ पे काफी मिल रहा होगा। और आपको भी अगर बच्चों यहाँ पर, अ, सपोर्ट करना है इस पर्टिकुलर रिवॉल्यूशन को, जहां पर आपको फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन जो है मिल रहा है, अ, यूट्यूब के मोड के थ्रू मिल रहा है जो यहाँ पर फ्रीली एक्सेसिबल है, तो आप भी यहाँ पर लेक्चर्स को लाइक करने के साथ साथ शेयर कर सकते हैं with hashtag jee live daily, ताकि आप इस रिवॉल्यूशन को फर्दर आगे बढ़ा पाएं। आप ऑलरेडी अगर सेशंस अटेंड कर रहे हैं तो आप इस रिवॉल्यूशन का हिस्सा जरूर हैं, लेकिन आप इसको आगे बढ़ाने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं ये तो आप मेरे ख्याल से जानते ही हैं। और, अ, आप यहाँ पे हमें सपोर्ट करते हैं, अ, इतना, अ, जो है फॉलो करते हैं, that I guess in itself says a lot about this revolution, and we respect it a lot कि हम यहाँ पर, uh, इस, uh, uh, मतलब हम, हमारी किस्मत इतनी अच्छी है कि हमें ये मौका मिला कि आप सबकी हम इस तरीके से मदद कर पा रहे हैं। And we will definitely sure, uh, definitely make sure कि आपको यहाँ पर हर सेशन के थ्रू कुछ ना कुछ, uh, एडिशनल बेनिफिट मिलते रहे, आपकी यहाँ पे जर्नी JEE की जो है वो आगे बढ़ती रहे। एंड आप बच्चों यहाँ पे, uh, एक, एक बात जाके चेक कर सकते हैं live daily dot M E slash JEE के ऊपर कि आपके साथ में हमने ऑलरेडी यहाँ पर जो है, uh, JEE तक का सिलेबस पूरा कंप्लीट शेयर करके रखा है। अ, इस एक सिंगल लिंक को आप अपने, अ, डिजिटल वीडियो बुक की तरह ट्रीट कर सकते हैं कि आप यहाँ पर आएंगे, अपने लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, वीडियो ओपन हो जाएगा, आप उसको देखेंगे, अपनी लर्निंग कंप्लीट करेंगे और फिर अपनी प्रैक्टिस में लग जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पे, अ, ये सोचने की जरूरत नहीं है कि क्वालिटी एजुकेशन, अ, के लिए आपके कौन से चैनल्स आपको देखना है, या फिर आप यहाँ पे अलग-अलग वेबसाइट्स को सर्च कर रहे हो कि यहाँ पर कहाँ जाकर आपको क्वालिटी एजुकेशन मिलेगा। It is, uh, now I guess very well known कि इस एक लिंक के साथ में ही आपके यहाँ पे पूरी JEE की तैयारी कंप्लीट हो सकती है।
लेकिन अगर आपको यहाँ पे बच्चों लगता है कि आपके साथ में यहाँ पे कुछ रिसोर्सेस हैं जो और अगर जुड़ जाएंगे तो आपको फायदा होगा, जैसे कि अगर आपको यहाँ पे डेडिकेटेड टेस्ट सीरीज मिल जाए, आपको अगर यहाँ पे अपने डाउट्स क्लियर करने के लिए कोई एक मोड मिल जाए, आपको यहाँ पर कुछ इंटरेक्शन मिल जाए अपने एजुकेटर्स के साथ में बेहतर तरीके से, तो ये सारी चीज़ें आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म बहुत बेहतरीन तरीके से प्रोवाइड करता है। इसलिए मुझे लगता है कि अगर आपको यहाँ पे Unacademy JEE से ऊपर अगर कुछ यहाँ पे चाहिए, then I guess it can only be Unacademy subscription. Apart from that, Unacademy JEE anyways is giving you 100% knowledge of any any subject which you need. And मुझे लगता है कि अगर आप इसके साथ में अपनी प्रैक्टिस अगर सही तरीके से कर रहे हैं और अगर आप यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी अगर देकर अपने जो एक्सपीरियंस है उसको इंप्रूव करें, then I guess you are already on the right track. आप इसी को आगे भी बढ़ा सकते हैं। Uh, लेकिन आप अगर यहाँ पे ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ पर मल्टीपल बैचेस और मल्टीपल एजुकेटर्स का यहाँ पे गाइडेंस मिलेगा, which in itself is a great great plus on Unacademy subscription platform. और साथ ही साथ आपको यहाँ पे रिजल्ट पता है कि कितने अमेजिंग ऑलरेडी आ चुके हैं। uh, आप भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारा रिकमेंडेशन तो हमेशा ही होता है, तो आप यहाँ पे SAMEERLIVE के साथ में ज्वाइन कर सकते हैं ड्यूरेशन सिलेक्ट करके, और आप यहाँ पे फर्दर ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको प्लस और आइकॉनिक में से कौन सा सब्सक्रिप्शन ज्यादा फेवरेबल लग रहा है। uh, आपको बच्चों यहाँ पर मैंने एक सवाल दिया था, मैंने आपको एक सवाल दिया था लास्ट क्लास में as homework question which was from JEE advance. उसके सॉल्यूशन के साथ में हम अपना डिस्कशन स्टार्ट करने वाले हैं। अगर आप लोगों ने लास्ट सेशन मिस कर दिया तो आप जाके देख सकते हैं। एज यूजुअल आपको यहाँ पर जो अपने वीडियोस वाले सेक्शन है या फिर जो प्लेलिस्ट है उसमें सारे सेशंस जो है सॉर्टेड तरीके से मिल जाएंगे। हमारा जो होमवर्क क्वेश्चन है उसका डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। JEE advanced 2014, JEE advanced 2014 का ये एक बहुत ही बेहतरीन सवाल था जिसको सॉल्व करने में आपको काफी पापड़ बेलने पड़ेंगे। इसके अंदर आपको फील आएगा कि हाँ यार jee advanced में जो है कैलकुलेशन तो देखो करनी पड़ती है, एंड कैलकुलेशन बच, कैलकुलेशन से बचने का ऐसा जिसके अंदर कोई uh, उपाय तो है नहीं। तो आप यहाँ पे, आप यहाँ पे कितने जल्दी कैलकुलेशन करते हो वही आपका समय बचा सकता है, क्योंकि नंबर ऑफ स्टेप्स आप रिड्यूस नहीं कर सकते हो। नंबर ऑफ स्टेप्स तो आपको उतने लेने पड़ेंगे, लेकिन जो जल्दी कर लेगा उसका जल्दी आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या दिया है क्वेश्चन देखें सारे बच्चे ध्यान से। The common tangents to the circle x square plus y square is equal to 2 and the parabola y square is equal to 8x। दो यहाँ पे अलग-अलग फिगर्स हैं। फिर से यहाँ पर इस पर्टिकुलर, अ, जो हमारा डिस्कशन है parabola का जो चल रहा है, इसके अंदर हम मिक्स प्रॉब्लम वही वाले कर पाएंगे जिसके अंदर parabola या मैक्स मैक्स सर्कल इन्वॉल्व है। लेकिन जब हम इलिप्स पढ़ेंगे, जब हम हाइपरबोला पढ़ेंगे, तो वहां पर अब इलिप्स और parabola का कॉम्बिनेशन है ना, इस तरह के कॉम्बिनेशंस भी आपको फर्दर देखने के लिए मिलते रहेंगे। और सभी कॉम्बिनेशंस आते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई एक फेवरेट कॉम्बिनेशन है, सभी कॉम्बिनेशंस आपको दिए जा सकते हैं अपने एग्जाम के अंदर। इलिप्स और हाइपरबोला का भी कॉम्बिनेशन आ सकता है, so be ready for anything. ये वाले सवाल में क्या पूछा था इन्होंने, सर्कल और parabola का कॉम्बिनेशन पूछा था। The common tangents to the circle and the parabola touch the circle at point this and that and parabola at the point this and that. तो P, Q और R और S इस तरह के हमारे यहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जनरेट होने चाहिए। Then the area of the trapezium PQRS is what?
आपको याद आ रहा होगा एक ट्रेपेजियम का क्वेश्चन हम इसके पहले भी कर चुके हैं। आ, कल हमने एक सेशन लिया था, है ना, उसके अंदर भी ट्रेपेजियम का एरिया निकालने का डिस्कशन कहीं ना कहीं आपने देखा था, तो उससे भी आपको कहीं ना कुछ फायदा मिलेगा। और आपको पहले तो यहाँ पर समझना पड़ेगा कि इसका फिगर कैसे बनेगा। तो फिगर तो यहाँ पे बहुत ही स्टैंडर्ड है, आपका जो सर्कल है वो सेंटर्ड एट ओरिजिन है, x square plus y square is equal to two, और आपके यहाँ पर जो y square is equal to four x right opening वाला parabola है वही यहाँ पर आपको दिया गया है, जहाँ पे ए की वैल्यू यहाँ पे क्लियरली दो के बराबर नजर आ रही है। तो हमने लास्ट क्लास लास्ट क्लास में भी ये चीज देखी थी कि अगर हमें कॉमन टेंजेंट बनानी है, अगर हमें कॉमन टेंजेंट बनानी है तो हम अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं कहां से हैं, जो लेसर नोन कर्व है उसका स्लोप फॉर्मेट में टेंजेंट का इक्वेशन लिखने से हमें फायदा होता है। तो यहाँ पर लेसर नोन कर्व कौन सा है हमारे पास, lesser known curve is obviously parabola, ठीक है। तो हम यहाँ पर parabola की स्लोप फॉर्मेट में टेंजेंट की इक्वेशन लिखने में इंटरेस्टेड हैं। तो क्या लगता है आपको यहाँ पर इक्वेशन क्या आनी चाहिए? आपके इसमें y square is equal to four a x parabola है, मतलब आपको यहाँ पे a का वैल्यू कितना नजर आ रहा है, दो के बराबर नजर आ रहा है। तो आपकी जो टेंजेंट की इक्वेशन होनी चाहिए, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, वो कैसे बनेगी? इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाएगी आपकी यहाँ पे y is equal to m x plus a by m, मतलब two by m, y is equal to m x plus a by m। अगर आप इस फॉर्मेट में अपनी कोई एक लाइन लिखते हो तो then this line definitely becomes tangent to the given parabola. ये स्लोप फॉर्मेट में टेंजेंट की इक्वेशन है, क्योंकि अगर मैं इसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करूं, यहां पर अगर मैं m क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो मुझे यहां पे m square x minus m y plus two is equal to zero देखो मिल रहा है। तो ये तो हो गई हमारी टेंजेंट की इक्वेशन। अब यहाँ पे बस m की कमी है, अगर मुझे m पता चल जाएगा तो मैं यहाँ पर क्या बता पाऊंगा कि ये कौन सी टेंजेंट है, है ना। M की जो भी वैल्यू आएगी यहाँ पर सब्स्टिट्यूट करेंगे हमारा आंसर आएगा। लेकिन हमें चाहिए एक ऐसी टेंजेंट जो कॉमन टेंजेंट है फॉर parabola एंड सर्कल। तो आपको यहाँ पे अगर फिगर ड्रॉ करना है तो शायद आप इस तरह से कुछ फिगर ड्रॉ करोगे, है ना, कि यार सर्कल को भी एक लाइन टेंजेंट है और वही लाइन आगे जाके parabola को भी टेंजेंट है। So maybe something like this. But if you look at this figure closely आपको समझ में आएगा कि यार ये तो सिमेट्रिक फिगर है। अगर आपको एक कॉमन टेंजेंट ऊपर मिली है तो एक कॉमन टेंजेंट आपको नीचे भी कहीं ना कहीं मिली ही होगी। तो let us let us draw that also, मतलब हमारे दिमाग में रहेगा कि यहाँ पे एक्चुअली दो आंसर्स तो हमने एक्सपेक्ट करना ही चाहिए। एंड इनफैक्ट यहाँ पर जो दो आपके पास में टेंजेंट्स आ रही हैं उन्हीं की वजह से ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो रहे हैं शायद। देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो आपकी कॉमन टेंजेंट है वो टच करती है सर्कल को at points P and Q। तो आपको ये भी रियलाइज हो रहा होगा कि ये पॉइंट्स काफी सिमेट्रिकली लोकेटेड होने चाहिए, है ना, ये सिमेट्रिकली लोकेटेड पॉइंट्स होना चाहिए, क्योंकि आपका फिगर ही सिमेट्रिक है। parabola भी एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, सर्कल भी एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, कॉमन टेंजेंट भी एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होंगी, तो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट्स भी आपके सिमेट्रिकली प्लेस्ड होंगे एक्स एक्सिस के अबाउट। और वैसे आपके पास यहाँ पर आर और एस जो आने वाला है वो कहीं यहाँ पर आप मार्क कर सकते हो।
आर और एस, ठीक है। तो हमने यहाँ पर अभी, अ, आइडेंटिफाई तो कर लिए हैं वो पॉइंट्स जिनकी मदद से हमें एक बढ़िया सा ट्रेपेजियम भी है ना इमेजिन करते आ रहा है। इसका एरिया हमें निकालना है, तो यार ये आपके कोऑर्डिनेट्स आपको पहुँचना पड़ेगा वहाँ तक। आप जब ये कोऑर्डिनेट्स निकालोगे तभी आप यहाँ पर अपने क्वेश्चन को आगे प्रोसीड कर पाओगे, ठीक है। सो क्या करें, क्या करें इस क्वेश्चन में, ऐसा करते हैं हम यहाँ पर ऐसा करते हैं, सबसे पहले तो अपना जो ये है ना, अपना जो इक्वेशन है उसको सर्कल के साथ में कॉमन करने के लिए इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर, मतलब इस टेंजेंट के ऊपर perpendicular drop from centre radius के बराबर करते हैं, है ना। कहीं ना कहीं हमें m की वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी ही। तो हमारा सेंटर ऑफ सर्कल है 0 0 और रेडियस इस क्वेश्चन में हमारा रूट टू के बराबर, ठीक है। तो 0 0 से उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप, 0 0 से उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप जो आपका यहाँ पर ओपी है, ठीक है, वो रेडियस के बराबर हो जाना चाहिए। तो आप यहाँ पे ओपी निकालोगे कैसे, 0 और 0 डालोगे इसके अंदर तो ये तो क्या हो जाएगा, 0 प्लस 0 प्लस 2 हो जाएगा। नीचे कितना आएगा, अंडर रूट के अंदर a square plus b square, under root के अंदर a square plus b square, m की पावर 4 प्लस एम स्क्वायर हो जाएगा। आई होप सारे बच्चे उतने ही जल्दी फॉर्मुलेज अप्लाई कर पा रहे हैं जितने जल्दी मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। A x one plus b y one plus c upon under root के अंदर a square plus b square, ये आपका जो ओपी का लेंथ है ये किसके बराबर हो जाना चाहिए, ये आपका रूट टू के बराबर हो जाना चाहिए। तो अगर आप यहाँ पे रूट टू डालोगे, है ना, इक्वल टू में अगर आप यहाँ पे रूट टू डालोगे और दोनों साइड अगर स्क्वायर करोगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, 2 का स्क्वायर हो जाएगा 4, रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा 2 और अंडर रूट यहाँ पर सिंप्लीफाई हो जाएगा, m की पावर 4 प्लस एम स्क्वायर, एक 2 कैंसिल कर दो और यहाँ पर अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके देखो कि आपके m के वैल्यूज क्या-क्या निकल कर आ रहे हैं, ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे सॉल्व करने के लिए इस इक्वेशन को उठाओगे तो ज्यादा बेहतर होगा कि थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि एम स्क्वायर जो है वो टी के बराबर है। क्या कहते हैं, अगर एम स्क्वायर की जगह टी डालेंगे तो थोड़ा बेटर फील होगा ना सॉल्व करते समय कि 2 is equal to t square plus t, मतलब t square plus t minus two is equal to zero. तो ये हो जाएगा फैक्टराइज, फैक्टराइज होके बनेगा क्या, ये बनेगा t plus two into t minus one, t plus two into t minus one is equal to zero. तो टी के आपके पास में यहाँ पे आंसर या तो माइनस टू या फिर टी का आंसर प्लस वन ऐसा आपके पास में आता है, माइनस टू या फिर प्लस वन। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि यार टी अल्टीमेटली क्योंकि आपका एम स्क्वायर है तो यहाँ से तो m square is equal to minus two आ रहा है, तो ये तो वेस्ट हो गया है ना, इसको तो इग्नोर कर दो, राइट। और आपको दूसरा जो मिलता है वो क्या है कि m square is equal to one. अगर m square is equal to one है मतलब एम के पॉसिबल वैल्यूज आपके इसमें मतलब m equal to plus minus one आ गए। तो आपको एम की ही जरूरत थी बस, आप ऑलरेडी यहाँ पे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पे बैठे हुए हो, बस एम पता नहीं था आपको। अब आपने यहाँ पे जो एडिशनल कंडीशन अप्लाई करी है कि यार ये तो टेंजेंट जो लिखी है ये तो parabola की टेंजेंट है, लेकिन यही लाइन अगर कॉमन टेंजेंट है सर्कल के साथ में तो सर्कल की यहाँ पे प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करवा दी कि इसके ऊपर सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप रूट टू के बराबर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ तक आते आते गारंटी केवल parabola के टेंजेंट की थी। लेकिन जब आप यहाँ पे ये सब कुछ सॉल्व करके एम की पर्टिकुलर वैल्यू लिखोगे तो ये भी गारंटी हो जाएगा कि ये सर्कल को भी टेंजेंट हो जाएगी, because we applied the condition of tangency of circle to get this value. Therefore हमारे पास भी यहाँ पे जो दोनों टेंजेंट्स की इक्वेशन है, क्या आप यहाँ पर देख पा रहे हो क्या हो जाएगी, टेंजेंट 1 एंड टेंजेंट 2।
जो पहली टेंजेंट है आपके ऊपर वाली, अगर आपको ये कैलकुलेट करना है तो आप यहाँ पर स्लोप पॉजिटिव मतलब प्लस वन डालो। अगर आप प्लस वन इसके अंदर डालोगे, अगर आप प्लस वन इसके अंदर डालोगे तो देखो यहाँ पर आपके इसमें इक्वेशन क्या बन रही है, x minus y plus two is equal to zero, x minus y plus two is equal to zero. बहुत बढ़िया बात है। और अगर आप यहाँ पे दूसरी टेंजेंट की इक्वेशन निकालना चाहते हो, टेंजेंट टू, तो वो कितनी हो जाएगी? अगर आप यहाँ पे माइनस वन डालोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर तो फिर से प्लस वन हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो x plus y plus two, x plus y plus two is equal to zero. तो क्या अभी भी हम यहाँ पे क्वेश्चन के कंप्लीशन पे पहुँचे कि नहीं पहुँचे? सोच के देखो जरा। हाँ, फिफ्टीन आंसर बेटा आपका बिल्कुल सही है यश, है ना, इस क्वेश्चन का फिफ्टीन आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ऑलराइट, लेकिन अभी, अभी हम, अभी हम थोड़े और दूर हैं, अभी पहुँचना है हमें वहाँ तक, क्योंकि अभी हमने टेंजेंट्स की इक्वेशन तो निकाली है, लेकिन अभी हमें यहाँ पे ये पी क्यू आर एस जो पॉइंट्स हैं ये पता नहीं चले हैं। But I guess now we are very hopeful कि हम यहाँ पे जल्दी से इन पॉइंट्स को निकाल पाएँगे। क्यों निकाल पाएँगे? क्योंकि आपके पास में यहाँ पे अगर टेंजेंट्स की इक्वेशन ही आ चुकी है तो क्या आप इस पर्टिकुलर पॉइंट को निकाल के बता सकते हो? Let us call this point T. ये पॉइंट टी क्या है? Intersection point of the two given tangents. अगर मैं इन दोनों को सॉल्व करता हूँ, है ना, solving the two tangents, if I solve these two tangents जो हमारे पास में अभी यहाँ पर आई है, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, दोनों को ऐड कर सकते हैं। अगर हम दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, two x plus four is equal to zero, मतलब x equal to minus two. अगर x equal to minus two आया है तो आप किसी भी एक इक्वेशन में डाल के चेक कर सकते हैं कि आपकी y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। ठीक है, तो आपका इसका मतलब जो t coordinate निकल कर आ रहा है that is minus two comma zero. वैसे हमें पता था कि y की वैल्यू तो जीरो ही आनी चाहिए, क्योंकि फिगर में अगर इतनी सिमेट्री है तो इंटरसेक्शन पॉइंट भी सिमेट्रिकली प्लेस्ड होना चाहिए, सिमेट्रिकली प्लेस्ड होना चाहिए मतलब एक्स एक्सिस के ऊपर प्लेस, एक्स, हाँ, एक्स एक्सिस के ऊपर प्लेस्ड होना चाहिए। एक्स एक्सिस के ऊपर अगर आपका टी पॉइंट यहाँ पे इंटरसेक्शन निकल कर आ रहा है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट तो वैसे जीरो होना ही चाहिए था। हमें यहाँ पे स्पेसिफिकली पता चल गया है कि ये पॉइंट अब कितना है, ये पॉइंट आपका माइनस टू कॉमा जीरो है। अब इससे हम कर क्या सकते हैं, what can we do next. यहाँ से मैं सोच रहा हूँ कि अब टी के नजरिए से एक बार मैं ये जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट्स है ना उनको देखने की कोशिश करता हूँ। भूल जाओ कि यहाँ पर parabola है, आप बस यहाँ पर अभी टी को देखो और अपने सर्कल को देखो। तो आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि यहाँ पे आपने एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट्स बनाई है जिसकी मदद से पी और क्यू दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आए हैं। अगर आप यहाँ पी और क्यू को ज्वाइन कर दोगे तो क्या होगा, वैसे भी आपको यहाँ पे ट्रेपेजियम के एरिया निकालने के लिए ट्रेपेजियम तो बना ही नहीं है ना, तो आप यहाँ पे ट्रेपेजियम बनाने के लिए जब ये पर्टिकुलर आपका लाइन ज्वाइन करोगे तो क्या आपको लग रहा है कि ये कॉर्ड बना है, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बना है? कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट किसके नजर से बना है? ये माइनस टू के नजरिए से देखने पे कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है। So we are now going to find this equation of P Q. ठीक है, ये इक्वेशन ऑफ पी क्यू निकालने का मतलब रीजन क्या है? ये इक्वेशन निकालने का रीजन ये है कि हम यहाँ पर फिर ये जो लाइन आएगी इसको सॉल्व कर सकते हैं इसको सॉल्व कर सकते हैं सर्कल के साथ में या फिर टेंजेंट्स के साथ में, ताकि आपको पी और क्यू पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट पता चले। पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स तक पहुंच जाएंगे तो हमारा यहाँ पे काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। So I think it is very very easy task, कोई यहाँ पे खास मुश्किल नहीं होना चाहिए। Now equation of P Q मुझे चाहिए। इक्वेशन ऑफ पी क्यू यहाँ पर मैं कौन से फंडे से लिखने वाला हूँ, टी इज इक्वल टू जीरो वाले फंडे से लिखने वाला हूँ। उसके लिए आपके यहाँ पर सर्कल कौन सा इस्तेमाल हो रहा है, आपका सर्कल यहाँ पर जो इस्तेमाल हो रहा है that is our standard circle, x square plus y square is equal to two, ठीक है। तो x square plus y square is equal to two को मैं ट्रांसफॉर्म करूंगा, कौन से पॉइंट से करूंगा, इंटरसेक्शन पॉइंट टी जो निकल कर आया उसकी मदद से करूंगा। तो एक्स स्क्वायर की जगह क्या आएगा, एक्स एक्स वन, और वाई स्क्वायर की जगह क्या आएगा, वाई वाई वन, और इक्वल टू कितना आ जाएगा, कांस्टेंट जो भी था वहां पे। तो अगर आप यहाँ पे इसको खत्म करते हो वाई की वैल्यू को, तो आपको यहाँ पे एक्स का वैल्यू कितना मिलेगा, एक्स का वैल्यू आपको यहाँ पे माइनस वन के बराबर मिलेगा। एक्स का वैल्यू अगर आपको यहाँ पे माइनस वन के बराबर आ गया है तो instead of solving this with circle, वैसे सर्कल के साथ में भी सॉल्व कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे माइनस वन डाल दोगे तो क्या हो जाएगा, वन वन के उस तरफ जाएगा, वन वन के उस तरफ जाएगा, तो ये y square equal to one आ गया, y square equal to one आ गया। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके इसमें वाई की वैल्यू प्लस माइनस वन निकल कर आएगी, है ना। तो सॉल्व विद सर्कल ही कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। Now solve with circle, now solve P Q with circle. अगर आप ये काम करोगे तो आपको यहां पर अपने पी और क्यू तो देखो मिल गए। देयरफॉर पी मिल गया आपको यहाँ पे माइनस वन कॉमा वन के बराबर, और क्यू मिल गया आपको यहाँ पे minus one comma minus one के बराबर। Half of the task is done. अब यहाँ पर मुझे चाहिए अपने आर और एस के वैल्यूज भी। अगर मैं आर और एस के वैल्यूज भी निकालूंगा तो मेरे पास में फाइनल आंसर भी आ जाएगा आसानी से। उसके बाद में कोई खास टास्क बचेगा नहीं, है ना। उसके बाद में हमें केवल अपने फॉर्मूले अप्लाई करने हैं और आंसर निकालना है। तो अब मैं फिर से यहां पर सिमिलर सा थॉट सोच सकता हूं, लेकिन अभी मैंने आपको यहां पर अभी कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का फंडा parabola के लिए बताया नहीं है। आप वैसे आप कर सकते हो, वैसे बहुत ही आसान फंडा है। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का जो फंडा इलिप्स, सॉरी जो आपका सर्कल्स का है, वही सेम वही सेम parabola का भी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, बेसिकली ट्रांसफॉर्म ही करना है, लेकिन चलो उसको जाने देते हैं। एक दूसरे तरीके से यहाँ पर मैं आपको आर और एस तक पहुंचने की, है ना, तरकीब बता देता हूँ। आप यहाँ पर बेसिकली क्या जानते हो, आप भी जानते हो कि इन दोनों टेंजेंट्स का स्लोप कितना है, ठीक है। आपकी ये वाली जो टेंजेंट है इसका स्लोप आपका वन के बराबर है, और ये जो नीचे वाली टेंजेंट है इसका स्लोप आपका, इसका स्लोप माइनस वन के बराबर है। तो हमें ऑलरेडी स्लोप फॉर्मेट में पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट लिखते आ रहा है parabola. हालांकि ये काम हम यहां पर भी कर सकते थे क्योंकि हमें स्लोप्स पता है, तो हम स्लोप फॉर्मेट में यहां पर भी अपने पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट्स निकाल सकते थे, है ना। अगर किसी को फॉर्मूला याद है सर्कल वाला पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट डायरेक्टली निकालने का, तो वो यहाँ पे अप्लाई एक्चुअली हो सकता है, है ना। आपके यहाँ पे ये जो मेहनत है थोड़ी सी बच सकती है। वैसे ये खास बड़ी मेहनत नहीं है, लाल कलर से जो हमने किया है उतना तो हमें वैसे भी करना ही पड़ता, ठीक है। तो ये कोई खास बड़ी मेहनत हमने नहीं करी। मैं ये चाह रहा हूं कि आप मुझे आर और एस के कोऑर्डिनेट्स डायरेक्टली अब जो हमने यहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का आइडिया जनरेट किया है उसको यूज करके बता दो, ठीक है। तो मैं यहां पर क्या जानता हूं कि point of contact for parabola क्या होता है।
Point of contact for y square is equal to eight x. अगर मैं y square is equal to eight x के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को लिखना चाहता हूं तो मेरे पास में आइडिया ये है कि a by m square comma two a by m, a by m square comma two a by m, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का फॉर्मूला है, a by m square comma two a by m. यहाँ पर ए का वैल्यू तो मैं कितना डालना चाहूंगा, टू डालना चाहूंगा इसमें। तो अगर मैं टू डालता हूं तो मेरे पास में कितना आता है, two by m square comma four by m. और एम की वैल्यू मैं आगे चल के कितना डालना चाहूंगा, एक बार प्लस वन और एक बार माइनस वन। प्लस वन डालो माइनस वन डालो, आपका एक्स कोऑर्डिनेट तो इसका मतलब टू ही आने वाला है। लेकिन अगर एम की वैल्यू अगर आप वाई वाले कोऑर्डिनेट में डालोगे तो एक बार आपको प्लस फोर मिलेगा, एक बार माइनस फोर मिलेगा। एम की वैल्यू हमारी कितनी है, plus one and minus one, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका कितना, प्लस या फिर माइनस फोर के बराबर। तो ऑब्वियसली यहां पर जो ऊपर वाला है उसको प्लस फोर अलॉट कर दो, नीचे वाले को माइनस फोर आप अलॉट कर दो, और आपको अब अपने सारे ही कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सो आपके उसमें इसका मतलब, आंसर निकालने का एक ही स्टेप अब यहाँ पे बचता है कि आपको जो ट्रेपेजियम वहां पे बनता हुआ नजर आ रहा था P Q and R S वाला, ठीक है, उसमें पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स कितने आ गए थे आपके, माइनस वन एंड वन, और ये आ गया था माइनस वन माइनस वन। ये आपके आर और एस के कोऑर्डिनेट्स कितने आए हैं, two comma four and two comma minus four. तो बस आपको यहाँ पे अब अपने फॉर्मूले को अप्लाई करने के लिए डिस्टेंसेस चाहिए। ये जो डिस्टेंस है फोर और माइनस फोर कितना है, इनके बीच में डिस्टेंस आठ के बराबर। पी क्यू का डिस्टेंस अगर आपको निकालना है तो ये वन और माइनस वन, इनके बीच में डिस्टेंस कितना है, ऊपर जाओ वन नीचे जाओ माइनस वन, टोटल बीच में डिस्टेंस कितना बन जाएगा, दो यूनिट के बराबर आपका डिस्टेंस बन जाएगा। And distance between parallel sides कैसे निकालोगे, ये आपकी जो लाइन है ये टू वाली लाइन है, ये आपकी जो लाइन है ये माइनस वन वाली लाइन है, तो टू और माइनस वन के बीच में डिस्टेंस कितना हो गया, थ्री के बराबर हो गया। बस इतना ही चाहिए था आपको। एरिया का वैल्यू लिख लो और आगे बढ़ते हैं। फिर एरिया का वैल्यू यहां पर कितना आएगा आपका, यहाँ पे half of sum of parallel sides two plus eight into distance between them which is equal to three, ठीक है। fifteen is the correct answer for this question of JEE advance 2014, ठीक है। कैलकुलेशंस इसके अंदर करनी पड़ेंगी, है ना। यहाँ पर एज सच कोई शॉर्टकट लगाने से आंसर आ जाएगा, थोड़ा सा मुश्किल है सोचना, ठीक है। क्लियर है? क्वेश्चन हिंदी में भी लिखा करें, ठीक है, ट्राई करेंगे। ये काफी दिनों से वैसे बच्चे सजेस्ट कर रहे थे, हमने जब पहली बार पढ़ाना स्टार्ट किया था तभी सजेस्ट कर रहे थे, आ, लेकिन आप यहाँ पर ये सोचो कि हिंदी में ऐसे अगर क्वेश्चन लिखा हुआ होगा तो भी आपको ये जो लाल कलर से इक्वेशन लिखी हुई है वो तो इंग्लिश में लिखी हुई होती है, है ना। तो उतना तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आता ही होगा। थोड़ा सा कोशिश करोगे तो मेरे ख्याल से वैसे क्लिक कर जाएगा आपको कि यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, ठीक है। एनडीए क्रैक कर लिया है, अरे वाह, बहुत ही बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस। ओके सुदीप्ता, यहाँ पर बेटा शॉर्टकट मैं सही बता रहा हूँ, आप अगर jee advanced के एस्पिरेंट हो तो आपने ये सवाल कभी पूछना नहीं चाहिए, ठीक है। JEE Main में तब भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि शॉर्टकट कभी कभार आपके लग जाएंगे। वैसे JEE Main में भी अगर आपके यहाँ पे आपको पच्चीस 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 सवाल सॉल्व करने हैं तो आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, हार्डली तीन चार सवाल आपको ऐसे मिलेंगे जिसके अंदर शॉर्टकट वॉर्टकट लग गए, ठीक है। बाकी तो आपको यहाँ पे जो एक्चुअल मेथड है वही लगानी पड़ती है, इसलिए यहाँ पर कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाने के ऊपर आपने ज़्यादा फोकस करना चाहिए rather than trying to find some shortcut, ठीक है। यहाँ पर आप क्या कर लोगे, जब तक आपके इसमें यहाँ पे ये पॉइंट्स नहीं आएंगे तब तक आप यहाँ पे कैसे बताओगे कि एरिया कितना होना चाहिए, ठीक है। सो थोड़ा सा मुश्किल है यहाँ पर आपको जो है ये समझना पड़ेगा कि JEE Advanced के जो क्वेश्चंस हैं, आपको अगर यकीन नहीं है कि यार JEE Advanced में हर क्वेश्चन ऐसा ही आता है क्या, तो आप लिटरली JEE Advanced के एक एक पेपर को उठा के देख लो। आपको यहाँ पे ऐसा शॉर्टकट लग गया और आंसर आ गया वाले बहुत कम क्वेश्चन मिलेंगे। हालाँकि आज के सेशन में हम ऐसे क्वेश्चंस करेंगे जिनको आप ओरली आंसर कर दोगे, बट वो अलग बात है, एक आध दो क्वेश्चन आ जाए वो अलग बात है, ठीक है। लेकिन आपने जैसे ही थोड़ा सा भी बड़ा सॉल्यूशन देखा, वैसे ही आपके दिमाग में आया कि let us ask कि कोई शॉर्टकट है क्या, ये नहीं होना चाहिए, है ना। ये नहीं होना चाहिए कि थोड़ा सा भी बड़ा सॉल्यूशन देखा कि आप यहाँ पे शॉर्टकट ढूंढना स्टार्ट कर दो। चलो, तो यहाँ पर ये वाला सॉल्यूशन क्लियर हुआ सारे बच्चों को। यहाँ पर हमने पहले क्या निकाला, कॉमन टेंजेंट्स की इक्वेशन निकाली। कॉमन टेंजेंट्स की इक्वेशन हमारे पास में आ गई, है ना। कॉमन टेंजेंट्स की इक्वेशन निकालने वाला थॉट अभी हमने लास्ट क्लास के जो लास्ट क्वेश्चन हमने सॉल्व किया था उसके अंदर भी सिमिलर सा ही थॉट इन्वॉल्व था। तो आपको वहाँ पे मेरे ख्याल से ऑलरेडी ये तो क्लियर हो ही गया था कि हम कॉमन टेंजेंट्स की इक्वेशन कैसे निकालेंगे। उसके बाद में लेकिन यहाँ पर ये जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट्स निकालने वाला टास्क था उसको कंप्लीट करने के लिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का सहारा लिया, उसकी मदद से हमने पी और क्यू निकाले। यहाँ पर हमने डायरेक्टली पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट वाला ही आइडिया इस्तेमाल कर लिया। यहाँ पर भी आप डायरेक्टली पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट वाला आइडिया इस्तेमाल करने की कोशिश कर सकते हो, क्योंकि आपको एम के फॉर्मेट में सर्कल के ऊपर भी वैसे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट मैंने बता के रखे हैं, ठीक है। तो वो भी अगर इस्तेमाल करोगे तो आप यहाँ पे एक एक करके सारे एम के फॉर्मेट में अपने वैल्यूज निकाल सकते थे, ठीक है। एंड then last वाला स्टेप तो आपका ऐसा ही होगा, लास्ट वाले स्टेप में हम यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं एक्सपेक्ट कर रहे। ऑलराइट, सो यार देखो JEE Advanced के अंदर आपको यहाँ पर जो है थोड़ा रुक के सवालों को सॉल्व करना पड़ता है। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो जो दो मिनट में सवाल सॉल्व होना चाहिए, तीन मिनट में सॉल्व होना चाहिए, वो आइडिया के साथ में आप उतरोगे खेलने, तो भाई वो गेम ऐसा है ही नहीं। JEE Advanced का गेम ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे दो दो मिनट के अंदर क्वेश्चन सॉल्व करके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा नहीं है वो गेम। आप यहाँ पे थोड़ा और JEE Advanced लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो आपको फील होगा कि यार रुकना तो पड़ता है सवालों के साथ में, दिमाग मारना पड़ता है, और तभी यहाँ पे पूरा सॉल्यूशन हमारा निकल कर आता है, ठीक है। चलो, so let us proceed to this particular idea of point of intersection of tangents. एक स्पेशल रिजल्ट हम यहाँ पे याद करना चाह रहे हैं, which can prove to be very useful in coming questions, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना सारे बच्चे, और बहुत ही सिंपल आइडिया है, इसको याद रखना। uh, अगर आप यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना चाहते हो टेंजेंट्स का, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना चाहते हो टेंजेंट्स का, तो हम यहाँ पर जो फॉर्मूला याद करना चाहते हैं that is in terms of parameters, कि आप यहाँ पे दो टेंजेंट्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर निकालना चाहते हो, ये वाला आर वाला वैल्यू अगर निकालना चाहते हो, तो आपको कुछ तो दिया हुआ होगा ना क्वेश्चन में। तो आपको यहाँ पर दिया हुआ क्या है कि आप बेसिकली किन पॉइंट्स पे टेंजेंट्स बना रहे हो जिनका इंटरसेक्शन पॉइंट आपको फाइंड करना है। So point of intersection of tangents जो हम यहाँ पे निकालना चाहते हैं, point of intersection of tangents जो हम यहाँ पे निकालना चाहते हैं, उसके लिए हमारे पास में जो अवेलेबल डेटा है वो ये है कि हमने पॉइंट पी के ऊपर अगर टेंजेंट बनाए हैं तो उसका पैरामीटर कितना, और पॉइंट क्यू पे ऊपर हमने अगर टेंजेंट बनाया तो उसका पैरामीटर कितना।
है ना। तो अगर हम यहाँ पे इनके पैरामीटर से पता चल गए तो फिर तो बहुत ही बढ़िया बात है, क्योंकि लास्ट क्लास में अभी हमने, अ, equation of tangent in parametric format भी देखा था। Let us use it. क्या मैं यहाँ पे टी के फॉर्मेट में इस पर्टिकुलर parabola के ऊपर टेंजेंट लिखना जानता हूँ? क्या इक्वेशन आती है उसकी? T y is equal to x plus a t square, ऐसी इक्वेशन आती है, T y is equal to x plus a t square. बस यहाँ पर क्या करना है आपको, स्पेशली अगर पी आर की इक्वेशन चाहिए तो टी की जगह टी वन डाल देना। पी आर की जो आपकी इक्वेशन है उसके लिए आप टी के प्लेस में टी वन डाल दो। और वैसे ही आपको अगर यहाँ पे, अ, क्यू आर की इक्वेशन चाहिए तो आप टी के प्लेस में टी टू डाल दो। और आपको क्या ही करने के लिए बोला जा रहा है, आपको क्या निकालना है, टी वन और टी टू पॉइंट्स के ऊपर अगर आप यहाँ पे टेंजेंट्स बनाते हो तो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट कहाँ पर गिरेगा, ऐसा आपको सॉल्व करके बताना है। तो आप सॉल्व ही कर लो ना। सॉल्व करने का मतलब क्या है कि आप यहाँ पे इसको सब्ट्रैक्ट कर लो, सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका एक्स एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है, तो आपको यहाँ पे आंसर निकालते आ जाएगा, ठीक है, बढ़िया बात है। तो अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट करूँ तो मेरे पास में यहाँ पे T one minus T two, bracket के अंदर वाई और यहाँ पर एक्स एक्स कैंसिल होने के बाद में ए कॉमन निकालने के बाद, अ, टी वन का स्क्वायर माइनस टी टू का स्क्वायर दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे a square minus b square करूँगा तो T one minus T two दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा और मुझे यहाँ पे अपना वाई का वैल्यू मिल जाएगा। वाई का वैल्यू कितना मिल रहा है मुझे यहाँ पे, a times of T one plus T two. बढ़िया, यही चाहिए था एक्चुअली आपको। देखो ध्यान से, जो फॉर्मूला यहाँ पर वो याद करने के लिए बोल रहे हैं आपको कि आर का कोऑर्डिनेट कितना बनेगा, तो a T one T two comma a T one plus T two, A के अंदर मल्टीप्लीकेशन में T one plus T two, A के अंदर मल्टीप्लीकेशन में T one plus T two, Y की वैल्यू हमने निकाली है, यही एक्चुअली हमें प्रूव करना था, ठीक है। अभी एक्स की वैल्यू भी आप निकाल लो, आपके इसमें ऑलरेडी इक्वेशन है, है ना। Now we already have the equation which is T one y is equal to x plus a T one square. तो यहाँ पे ऐसा करते हैं कि y की वैल्यू उठा के डाल देते हैं ताकि हम x के लिए आगे सॉल्व कर पाए। तो क्या होगा यहाँ पे, आपको यहाँ पे T one into a times of T one plus T two is equal to x plus a T one square, ऐसी इक्वेशन मिल रही है। तो let us open this and check कि क्या हो रहा है। अगर आप यहाँ पे ए टी वन अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो ए टी वन स्क्वायर बनेगा और ए टी वन टी टू बनेगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, x plus a T one square. A T one square यहाँ पर कैंसिल हो रहा है, देख लो एक बार। तो आपके यहाँ पे जो x का वैल्यू कैलकुलेट होकर आ रहा है that is a T one T two. X का वैल्यू कैलकुलेट होकर आ रहा है, x का वैल्यू आ रहा है a T one T two. तो यही एक्चुअली आपका यहाँ पे टारगेट था, बड़ा ही सिंपल है, है ना। डेरिवेशन एज सच कोई खास मुश्किल नहीं लगा इस केस में। आपने यहाँ पे सीधे सीधे इक्वेशन लिख के सॉल्व कर दिया, आपका आंसर आ गया a T one T two comma a T one plus T two. But good thing about this particular, uh, result is this, if you notice closely, if you notice closely, आपको यहाँ पर पता चलेगा कि यार आपका जो पॉइंट पी है उसका पैरामीटर टी वन है, मतलब इसका जो एक्चुअल कोऑर्डिनेट है वो कैसे लिखा जा सकता है, a T one square comma two a T one.
और वैसे ही आपका जो Q पॉइंट है उसका पैरामीटर T2 है, तो इसका कोऑर्डिनेट कैसे लिखा जा सकता है, a t two square comma two a t two. और अगर आप अपने r के वैल्यू को थोड़ा सा नोटिस करो, r की वैल्यू आपकी जो आई है यहाँ पे intersection point of tangents at T one T two, वो कितना निकल कर आया है, a T one T two comma a T one plus T two. अगर आप इन वैल्यूज को अच्छे तरीके से स्टडी करोगे तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि यार ये जो निकला है ना, ये जो x coordinate of intersection point निकला है वो तो ओरिजिनली प्रेजेंट कोऑर्डिनेट्स का ज्योमेट्रिक मीन है। देखो यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन कैसे निकलता है, दोनों को मल्टीप्लाई करो और अंडर रूट ले लो। अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है a square T one square T two square. Under root लोगे तो क्या मिल जाएगा, a T one T two. और अगर आप इन दोनों y वाले वैल्यूज का अगर अर्थमेटिक मीन लोगे, अर्थमेटिक मीन कैसे लेते हैं, दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करना, तो आपको ये मिल जाएगा। मिल रहा है क्या, this plus that upon two, तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, ए कॉमन निकालोगे तो आपको a times of T one plus T two मिलेगा। तो ये जो रिजल्ट है ये कैलकुलेट करना तो आसान है ही है, लेकिन इसको याद रखना भी बहुत आसान। क्लियर? तो हम यहाँ पे कभी भी है ना डरेंगे नहीं इस रिजल्ट को याद करने में, ये हमें याद ऑलरेडी हो चुका है, है ना। तो इंटरसेक्शन पॉइंट का फॉर्मूला आप लिटरली ऐसे याद कर सकते हो। इंटरसेक्शन पॉइंट का फॉर्मूला है geometric mean comma arithmetic mean. अब बाकी आप डिकोड कर लेना इसको, geometric mean comma arithmetic mean. किसका ज्योमेट्रिक मीन? पी और क्यू के एक्स कोऑर्डिनेट का ज्योमेट्रिक मीन, और किसका अर्थमेटिक मीन? पी और क्यू के वाई कोऑर्डिनेट का अर्थमेटिक मीन। ठीक है, बढ़िया सिंपल सा रिजल्ट है हमारे पास। ठीक है, सो ये तो मेरे ख्याल से काफी सिंपल डिस्कशन है, इसको हम आगे लेकिन इस्तेमाल करेंगे, है ना, काफी इंपॉर्टेंट फील होगा आपको आगे चल के ही। But for now let us try to understand कि अगर सवाल के अंदर आपको y square is equal to four a x वाला parabola नहीं मिल रहा, कुछ दूसरा parabola मिल रहा है, स्टैंडर्ड ही मिल रहा है, स्टैंडर्ड जो हमारे चार पैराबोला है उनमें से ही कुछ ना कुछ मिल रहा है, लेकिन y square is equal to four x से हटके कुछ मिल रहा है, तो आपको उनकी भी तो टेंजेंट्स लिखते आनी चाहिए ना। Tangents to other standard parabolas कैसे लिखेंगे? तो ये जो पर्टिकुलर आपका टॉपिक है ये मैं अलग पढ़ा रहा हूं, है ना। मैंने पहले y square equal to four x के लिए आपको सब कुछ सिखा दिया, अब मैं आपको अलग से रियलाइज करा रहा हूं कि यार इनकी भी इक्वेशंस तो होती है, इनकी इक्वेशंस भी आपको यहाँ पे पढ़नी पड़ेगी। लेकिन बुक्स में क्या होता है, बुक्स में ऐसा शायद करते नहीं है। बुक्स में वो क्या करते हैं, डायरेक्टली ये दे देते हैं कि पॉइंट फॉर्म, पॉइंट फॉर्म में ये देखो इक्वेशंस, तो देख के हमारा दिमाग खराब हो जाता है कि यार ये क्या हो गया, इतनी सारी इक्वेशन आ गई एक साथ, इनको याद करना पड़ेगा। ठीक है, फिर अगले पेज के ऊपर क्या देते हैं, पैरामीट्रिक फॉर्म, ये देखो सारे पैराबोलास वो रही उनकी इक्वेशन, याद कर लेना, है ना, क्योंकि बुक में कितना ही एक्सप्लेन कर पाते हैं, ऑथर एक्सप्लेन करने की कोशिश तो करता है, लेकिन उतना है ना जो पढ़ के समझ में आता है वो पूरी हमारे दिमाग में बात तो उतरती नहीं है। तो हमें लगता है कि यार इसमें इतनी सारी चीजें करनी है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट कितना मुश्किल है, सर्कल तक तो आसान था, लेकिन अब यहाँ पे चार चार पैराबोलास के चार चार इक्वेशन याद करने पड़ेंगे।
अगर आप यहाँ पे दिमाग नहीं लगाओगे तो आपको कोनिक सेक्शन बहुत हैवी फील होगा। आपको लगेगा कि यार इतनी सारी चीज तो मैं कभी याद कर ही नहीं सकता, और अगर मैंने याद कर भी ली तो भी एग्जाम में कैसे याद रखूँगा मैं कि कहाँ पे प्लस टू है, कहाँ पे माइनस टू है, कहाँ पे यहाँ पे y प्लस वाई वन है, कहाँ पे x प्लस एक्स वन है। आप यहाँ पे इसको रट के तो बिल्कुल काम नहीं चला सकते हो आपको, लेकिन अगर लॉजिकली सोचने का अगर थोड़ा भी आइडिया आ गया तो आपको इनको याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आप यहाँ पे बोलोगे कि यार ये टेबल्स की जरूरत ही नहीं है, मुझे तो एक्चुअली क्वेश्चन सॉल्व करते अपने आप ही आ जाएँगे। So that is what we actually want to realise while discussing this कि क्या हमें यहाँ पे बाकी जो स्टैंडर्ड पैराबोलाज हैं उनकी जो इक्वेशन है वो एक्चुअली याद करने की जरूरत है या हो गया है हमारा काम। सो, इसलिए हम यहाँ पे इस टॉपिक को बाद में पढ़ रहे हैं। हमारा मेजर काम तो एक्चुअली टेंजेंट्स के डिस्कशन में कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। So first, first we want to discuss about point form. अब पॉइंट फॉर्म ऑलरेडी हमने यहाँ पे डिस्कस करके रखा है y square equal to four x के लिए, ग्रीन से जो है ये बेसिकली हम डिस्कशन कंप्लीट कर चुके हैं। तीन स्टैंडर्ड पैराबोलास हमारे पास में अभी और बचे हैं, लेकिन मुझे बताओ कि क्या मैंने आपको y square equal to four x के लिए भी पॉइंट फॉर्म याद करने के लिए बोला? नहीं बोला। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि आप यहाँ पे अपना जो, अ, ट्रांसफॉर्मेशन है ना उसी को अप्लाई कर लिया करो। तो अगर हमने इसके लिए भी ये इक्वेशन याद नहीं करी है तो बाकी तो कुछ इंपॉर्टेंट मतलब होना ही नहीं चाहिए फिर तो। हम अगर इसके लिए भी ये बोल रहे हैं कि यार याद करने की जरूरत नहीं है, आप तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन देखो कैसा हो रहा है, वाई स्क्वायर की प्लेस में वाई वाई वन, बढ़िया बात है, और एक्स के प्लेस में x plus x one upon two, देखो यहाँ पे अगर आप x plus x one upon two करते हो तो टू टू आपका कैंसिल हो गया, ये टू ए बनेगा। तो इक्वेशन तो ट्रांसफॉर्मेशन से आ रही है ना, तो ये वाला पेज तो इसका मतलब वेस्ट है ना। ये अलग से टेबल देख के अपने आप के दिमाग में ये, अ, आइडिया अगर आप जनरेट कर रहे हो कि इतनी सारी इक्वेशन याद करनी है, then you are already wrong, इतनी इक्वेशन याद करनी नहीं है। लेकिन बुक में लिखना पड़ता है, बुक में इस तरह के टेबल आपको देने पड़ते हैं, क्योंकि अदरवाइज वो नहीं देगा तो आप बोलोगे कि बुक में इंफॉर्मेशन नहीं है। तो इंफॉर्मेशन देने का अच्छा तरीका तो टेबल ही है, लेकिन वो टेबल याद नहीं करना है, ये वहाँ लिखा हुआ नहीं होता, ठीक है। देखो यहाँ पर y square is equal to minus four x, अगर हमारा दूसरा स्टैंडर्ड parabola अगर मैं उठाता हूँ तो वाई स्क्वायर के प्लेस में वाई वाई वन, अच्छा आ गया एल एच एस मैच कर गया, और एक्स के प्लेस में x plus x one upon two, तो टू टू कैंसिल होके minus two a times of x plus x one, R H S भी मैच हो गया। तो ट्रांसफॉर्मेशन करने से अगर सारे ही आंसर्स आपके आ रहे हैं तो फिर ये वाला पेज तो याद नहीं करना है ना। आपको यहाँ पे किसी भी फॉर्मेट का parabola दिया जाए, फर्क नहीं पड़ता हमें, हमें किसी भी फॉर्मेट का parabola दिया जाए, हम तो अगर पॉइंट फॉर्म में टेंजेंट की इक्वेशन लिखनी है तो हम ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, अपना आंसर लिखेंगे। ये टेबल बस शोकेस के लिए है ना, ये बस दिखाने के लिए कि ऐसी भी इक्वेशंस होती हैं, इस टेबल को याद नहीं करने की जरूरत है। What about this discussion? Parametric form.
पैरामीट्रिक फॉर्म में भी अभी हमने देखो यूज भी की पैरामीट्रिक फॉर्म, ऐसा नहीं कि यूज नहीं होता है, ठीक है। पैरामीट्रिक फॉर्म अभी हमने यूज किया, t y is equal to x plus a t square, तो y square is equal to four a x के लिए तो t y is equal to a t square कम से कम आपने याद कर ही लेना चाहिए, ठीक है। इतना तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आपने ये वाले पेज पे पहले वाली इक्वेशन भी याद देखो कर लेनी चाहिए, y square is equal to four x के लिए t y is equal to x plus a t square. लेकिन अगर आप यहाँ पे रियलाइज करो तो t y is equal to x plus a t square का जो डेरिवेशन था वो कोई खास बड़ा थोड़ी था। हमने क्या बोला था, वो निकनेम वाला आइडिया याद है आपको कि यार आपको इस बार जो, अ, टेंजेंट लिखनी थी वो एक्स वन वाई वन पे ना लिख के a t square comma two a t पे लिखनी थी। तो आपने क्या बोला कि यार पहले हम इसका एक एक्स वन वाई वन में इक्विवेलेंट लिख लेते हैं और उसमें एक्स वन वाई वन की जगह पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट सब्स्टिट्यूट कर देंगे। यही तो डेरिवेशन के दो स्टेप्स थे, दो ही स्टेप का डेरिवेशन है। तो अगर आपको फिर से यहां पर लग रहा है कि यार ये क्या है, ये मैं याद कैसे करूंगा, तो बिल्कुल जरूरत नहीं याद करने की। आप एग्जाम में बस दो स्टेप एडिशनली कर लोगे तो आपको यहाँ पे है ना कॉन्फिडेंस भी रहेगा कि हम यहाँ पे कुछ गलत नहीं यूज कर रहे हैं फॉर्मूला, और आपको यहाँ पे घर पे भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। क्या बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पे ध्यान से देखें सारे बच्चे। लेटेस्ट से, लेटेस्ट से कि मुझे ये वाला एग्जाम में parabola आ गया, x square is equal to minus four हो गया, मुझे याद नहीं है, इसके पैरामीट्रिक फॉर्मेट में इक्वेशन लिखने की जरूरत पड़ रही है लेकिन मुझे याद नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, दो स्टेप। पहली स्टेप में ये करूंगा कि मान लूंगा कि मैं इसकी एक्स वन वाई वन वाले फॉर्मेट की इक्वेशन निकालना चाहता हूं। इसकी एक्स वन वाई वन वाली फॉर्मेट की इक्वेशन कैसे निकलती है, ट्रांसफॉर्मेशन से निकलती है। तो आप यहां पर क्या करोगे, एक्स स्क्वायर की प्लेस में एक्स एक्स वन और वाई स्क्वायर की प्लेस में, सॉरी वाई की प्लेस में y plus y one upon two replace करोगे। लेकिन आपको फिर याद आएगा नहीं नहीं क्वेश्चन में तो एक्चुअली पैरामीट्रिक फॉर्मेट का इस्तेमाल करना जरूरी है, है ना, उसी के बाद आपका सवाल आसानी से सॉल्व हो पा रहा है। तो आप क्या सोचोगे कि इस parabola का पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट क्या होता है, ये गलती मत कर देना, ठीक है। यहां पर हमने eighty square comma two eighty replace किया था एक्स वन वाई वन के प्लेस में, क्यों? क्योंकि वो उस parabola का पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट था। तो इस बार आपको एक्स वन वाई वन को फिर से रिप्लेस ही करना है, लेकिन आपको इसके पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट सब्स्टिट्यूट करने होंगे। क्या पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट भी आपने याद कर लिए? I don't think याद किए होंगे, क्योंकि वो भी याद करने वाली कोई चीज है नहीं उसके अंदर। उसके अंदर भी तो हम यही सोच रहे थे ना कि यहां पर ये अच्छा सा स्क्वायर कैसे बन जाएगा। तो अगर माइनस फोर ए वाई को अच्छा सा स्क्वायर बनाना है तो हमने डिसाइड करके रखा है कि ये माइनस एटी स्क्वायर से हो जाएगा। माइनस एटी स्क्वायर अगर मैं डालता हूं तो ये बढ़िया तरीके से एक्स सिंप्लीफाई करके वैल्यू जनरेट करके देगा। कितनी देगा? टू एटी जनरेट करके देगा। देखो माइनस एटी स्क्वायर एक अच्छी वैल्यू है जो आर एच एस को परफेक्ट स्क्वायर बना रही है, और अंडररूट लेने के बाद में टू एटी आप कैलकुलेट खुद से कर सकते हो। तो अगर आपको ये आइडिया है कि पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट तो हम खुद ही देख लेते हैं, इक्वेशन से ही हम बता लेते हैं कि यहाँ पे पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट कितना होना चाहिए, तो ये भी आपको एक्चुअली याद रखने की जरूरत नहीं।
लेकिन आपको पता है कि ये क्या है। तो जैसे ही आप यहाँ पे अपना अगला स्टेप करोगे आपको अपना आंसर मिल जाएगा क्या? जैसे ही आप यहाँ पर अपना अगला स्टेप करते हो तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे x के साथ में यहाँ पर आपको मिलेगा x1, तो मतलब क्या हो जाएगा ये x के साथ में टू ए टी, और यहाँ पे टू टू कैंसिल करके माइनस टू ए के साथ में आपको कितना मिल रहा है y plus y one, y plus y one, y one का वैल्यू कितना है माइनस ए टी स्क्वायर। ठीक है, जल्दी से यहाँ पर कंफर्म करके बताओ कि क्या यहाँ से आपका करेक्ट आंसर मैच हो रहा है। देखो आपका two A two A cancel होते हुए दिखा रहा है सारे बच्चों को, टू ए टू ए कैंसिल होते नजर आ रहा है, यस, टू ए यहाँ से और टू ए यहाँ से कैंसिल कर दो, ये माइनस साइन अंदर जाएगा, माइनस साइन अगर यहाँ से अंदर जाएगा तो आपको T X is equal to minus Y and minus minus plus plus A T square दिखाई दे रहा है। मैं कह रहा हूँ कि आपको अगर यहाँ पे याद करने में कॉन्फिडेंस है तब तो आप कर लो, कोई टेंशन नहीं, लेकिन फिर इस बात का भी ध्यान रखना कि हर एक चीज आपको बहुत कॉन्फिडेंटली पता होना चाहिए। लेकिन अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि यार इतने सारे फॉर्मूले हम कैसे याद करेंगे, then this is something that you can forget about, इसको मत करो आप सॉल्व, ठीक है, इसको आप यहाँ पे अननेसेसरी याद करने के पीछे मत पड़ो, आप यहाँ पे इसके अंदर बस जो स्टेप्स हैं उनको याद रख लो, ठीक है, काफी कन्वीनियंट स्टेप्स हैं। आपको यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन तो याद होता ही है, पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट भी याद होते ही है, चेंज कर देना आंसर आ जाए। मैंने तो ऐसे ही किया था, ठीक है, तो मैं तो अपने दिमाग पे इतना जोर नहीं दे रहा था कि यहाँ पर मैं एक एक जगह याद करूँ कि भाई, अ, इसका पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट रटने बैठा हूँ मैं, रटना का कोई दिख रहा है ना यहाँ पे कैसे निकालते पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट, और ये रट रहे हैं कि भाई इसकी तो T Y is equal to X plus A T square रटे जा रहे हैं ना, सुबह सुबह उठ के, है ना, ऐसा सर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके, हाँ याद हो रहा है याद हो रहा है, ऐसे थोड़ी करना है, ऐसे थोड़ी जे निकलेगा, ठीक है। T Y is equal to minus X plus A T square होता है इसके अंदर, अच्छा याद कर रहे हैं बैठ के, ऐसे नहीं करना होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर ये सिंपल सी बात समझ जाओगे तो this again page is useless for us. इतनी सारी हम यहाँ पे टेंजेंट्स की इक्वेशन अननेसेसरी याद करने के पीछे नहीं पड़ेंगे। हाँ, यहाँ पे आपको एक आधी अगर याद करनी है तो T Y is equal to X plus A T square is, uh, sufficient enough, जिसको आप याद रख सकते हो, ठीक है। So let us, let us try something, है ना। आई I T JEE screening, uh, 2005 में ये सवाल आया था, है ना। क्या पूछ रहा है यहाँ पर, tangent to the curve y is equal to x square plus six at a point one comma seven. तो वन कॉमा सेवन पे आपको टेंजेंट लिखनी है। मुझे तो अभी इतना ही सवाल पढ़ना है, है ना, इतने सवाल में मुझे कुछ कुछ समझ में आ रही बातें। Tangent to the curve this at point one comma seven, तो मुझे यहाँ पे टेंजेंट की इक्वेशन लिखने की जरूरत पड़ेगी। वन कॉमा सेवन मतलब आपको पॉइंट दे दिया, तो अगर मुझे पॉइंट दे ही दिया है तो मैं यहाँ पे क्यों सोचूँगा कि ये y square is equal to four x standard है कि नहीं है, क्योंकि कोई सा भी parabola हो टेंजेंट लिखने के लिए तो आपको क्या करना है, ट्रांसफॉर्मेशन ही करना है। इनफैक्ट अगर ये इलिप्स भी होता तो भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं कर रहे होते, अगर ये हाइपरबोला होता तो भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं कर रहे होते। आगे चल के हम पढ़ेंगे कि उनकी भी इक्वेशन ऐसे ही निकलती है, ठीक है। तो ये तो यूनिवर्सल है, पॉइंट फॉर्मेट की मदद से टेंजेंट की इक्वेशन लिखना बहुत ही यूनिवर्सल टास्क है, तो आपकी टेंजेंट की इक्वेशन बहुत जल्दी आ जाएगी। Y की जगह क्या लिखना होता है, y plus y one upon two.
Y plus y one upon two, x square के प्लेस में लिखना होता है एक्स एक्स वन, और ये सिक्स हो गया। अगर आप यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे मिलता है, अ, y plus seven is equal to two x plus twelve. अगर आप सब कुछ राइट हैंड साइड में भेजोगे तो आपको two x minus y and plus five is equal to zero मिलेगा। ठीक है, तो ये टेंजेंट की इक्वेशन तो बहुत जल्दी आ गई, मतलब ऐसे हमें डर नहीं है अब कोई कि भाई आप तो टेंजेंट की इक्वेशन पॉइंट फॉर्मेट में, पैरामीट्रिक फॉर्मेट में किसी के लिए भी पूछो हम तो आंसर कर लेंगे। लेकिन अब आगे उसने क्या पूछा है, tangent to the curve this which is this at the point that which is this, uh, touches the circle this. अच्छा, अब ये जो लाइन आई है वो इस सर्कल को टच करती है क्यू पे। समझने की कोशिश करो, आपको यहाँ पे एग्जैक्ट फिगर वगैरह बनाने की parabola की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि parabola की टेंजेंट का डिस्कशन आगे चल के हो रहा है, उस parabola का डिस्कशन तो खत्म हो चुका है, तो उसका फिगर कैसे भी बन रहा हो मुझे उससे मतलब ही नहीं है, मुझे तो उसकी टेंजेंट से मतलब है जो वन कॉमा सेवन पे प्लॉट हो रही है। और वो क्या प्रॉपर्टी शो कर रही है टेंजेंट आगे जाके, कि वो किसी एक सर्कल को टच कर रही है। ठीक है, किस पॉइंट पे टच कर रही है, क्यू पॉइंट पे टच कर रही है। और उस सर्कल का सेंटर कहां पर है, उस सर्कल का सेंटर आपका यहाँ पे minus eight comma minus six पे है। यस, तो अब यहां पर पूछा क्या गया है, then the coordinate of Q is what. यहां पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकालना है आपको। सवाल आपका यहाँ पे अब जो है, अ, इसका बचा ही नहीं, आपका सवाल यहाँ पे parabola का खत्म हो चुका है, parabola का सवाल खत्म हो चुका है। अब ये सर्कल का सवाल है, अगर ये सर्कल है और एक लाइन उसको टच करके जा रही है तो क्या आप यहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल के बता सकते हो? पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बहुत ही क्लियर है कि आपका एक्चुअली फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा। पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है वो आपका फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा। तो आप यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर का आइडिया इस्तेमाल करके अपना आंसर बता सकते हो। If you are not comfortable with the idea of foot of perpendicular then you can solve these two. नहीं, लेकिन सॉल्व करने में दिक्कत आएगी, यहाँ पर आपको सी नहीं पता है। ताकि फुट ऑफ परपेंडिकुलर ही एक्चुअली ज्यादा अच्छा आइडिया है, समझ रहे हो? यहाँ पर आप एक और आइडिया वैसे बच्चे सजेस्ट करते हैं ना, वो मैं सोच रहा था कि यहाँ पे लग सकता है कि नहीं, लेकिन वो खुद ही यहाँ पर मेरे ख्याल से चाहते हैं कि नहीं, हाँ हम तो चाह रहे हैं कि आप यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर से ही करो, इसलिए उन्होंने यहाँ पर क्या किया, उन्होंने यहाँ पर कांस्टेंट की वैल्यू नहीं दी आप, उन्होंने यहाँ पे कांस्टेंट की वैल्यू नहीं दी है। कांस्टेंट की वैल्यू नहीं देने से क्या हुआ है, आप यहाँ पे ये सॉल्व करने वाले अप्रोच को नहीं इस्तेमाल कर सकते कि भाई ये रहा लाइन का इक्वेशन, ये वाला सर्कल का इक्वेशन, दोनों को सॉल्व कर दो, सॉल्व करके इंटरसेक्शन पॉइंट आ जाएगा, लेकिन इंटरसेक्शन पॉइंट एक ही आएगा क्योंकि वो टच करने वाले सिचुएशन है। ठीक है, अ, तो चलो हम यहाँ पर जो वो चाहते हैं वही करते हैं। मेरे पास में यहाँ पे इस पर्टिकुलर सर्कल का सेंटर अवेलेबल है और मुझे पता है कि यार कोई लाइन अगर टच करके जा रही है तो उसका point of contact basically, uh, foot of perpendicular पे ही आता है। तो आपको अब यहाँ पे बस फुट ऑफ परपेंडिकुलर फॉर्मूला इस्तेमाल करना है, because you already have the equation of tangent which is two x minus y plus five is equal to zero and you also have your centre at minus eight comma minus six. तो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे यहाँ पे, फुट ऑफ परपेंडिकुलर का फॉर्मूला Foot of perpendicular. I hope सारे बच्चे जानते हैं कि ये कैसे वर्क करते हैं। अभी हमने लास्ट क्लास में इमेज का फॉर्मूला इस्तेमाल किया था, बस उसी के अंदर वो माइनस टू जो आता है वो नहीं इस्तेमाल करना है, ठीक है। So x minus x one, x one कितना है अपना माइनस एट, तो x माइनस एक्स वन करेंगे तो x plus eight, x minus x one upon a, a का वैल्यू कितना है दो के बराबर, is equal to y minus y one, तो ये कितना हो जाएगा y plus six upon b, b मतलब minus one, is equal to minus of a x one plus b y one plus c. तो यहाँ पे अगर सब्स्टिट्यूट करते हो तो आपको कितना मिलता है minus sixteen plus six and plus five, नीचे कितना आ जाएगा a square plus b square मतलब पांच, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे थोड़ा सिंप्लीफाई करोगे तो यहाँ पर देखो ये ग्यारह हो गया, ग्यारह के साथ में माइनस सोलह है तो माइनस पांच हो जाएगा, माइनस माइनस फिर से प्लस पांच हो जाएगा, पांच को पांच से डिवाइड करेंगे तो वन बनेगा। तो बेसिकली आपका R H S ultimately one के बराबर। तो आप यहाँ पे अब इन दोनों को सॉल्व करो तो यहाँ से आपके उसमें एक्स का वैल्यू आएगा, और इन दोनों को सॉल्व करो तो यहाँ से आपके उसमें वाई का वैल्यू आएगा। ये जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकला है यही तो आपका क्या है, यही आपका रिक्वायर्ड क्यू है। सो क्यू का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, सिंपल था ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन सिंपल है अगर आपको है ना ये सारे आइडियाज और फॉर्मुलेज याद है तो, ठीक है। तो आपको यहाँ पर, अ, टू क्रॉस मल्टीप्लाई होने के बाद में एट अगर इस तरफ आएगा तो माइनस सिक्स बनते हुए दिखाई दे रहा होगा, और माइनस वन मल्टीप्लाई होने के बाद में सिक्स अगर इस तरफ आएगा तो आपको यहाँ पे माइनस सेवन बनते हुए दिखाई दे रहा होगा। माइनस सिक्स कॉमा माइनस सेवन मतलब डी इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। देख लो एक बार कैलकुलेशन सारे बच्चे। एल सिक्स आज ही होगा, हाँ। <laughs> अपना आज जो है मैराथन रन चल रहा है, आज हमने तीन सेशन लेने का सोचा है जिसमें से दूसरा चल रहा है, अब तीसरा इसके बाद में हम लेंगे नौ बजे, नौ बजे या साढ़े नौ बजे एक बार चेक कर लेना, है ना, नौ साढ़े नौ बजे हमारा रेगुलर टाइम वैसे नाइन थर्टी का है, नाइन थर्टी को ले लेंगे। ऑलराइट, सो ग्यारह सवाल आई गेस आपको यहाँ पे अच्छा लगा होगा। अ, इसके अंदर आपने एक स्टैंडर्ड parabola तो है लेकिन y square is equal to four x वाला नहीं, दूसरा स्टैंडर्ड parabola के ऊपर टेंजेंट लिखना सीख लिया कि यार कोई बड़ी काम बड़े बात इसके अंदर होती नहीं है, ठीक है। Now let us come to this discussion of slope form. अब ये थोड़ा तब भी बेटर डिस्कशन है, है ना, as compare to point form and parametric form. इसके अंदर तब भी मैं मल्टीपल चीजें आपको याद रखने के लिए बोलूंगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पे जो ग्रीन वाला डिस्कशन है पूरा देखा हुआ है, है ना, एक बार रिकॉल करा देता हूँ। Y square is equal to four x, ये स्टैंडर्ड parabola हमने लिया, और फिर ये बोला कि इसके ऊपर जो आपको टेंजेंट मिलती है वो स्लोप फॉर्मेट में y is equal to m x plus a by m होती है। ये ए बाय एम हमें कहां से पता चला? हमने पहले माना कि let y is equal to m x plus c, let y is equal to m x plus c is the tangent. और अगर ये टेंजेंट है तो हमने बोला कि अगर आप इन दोनों को सॉल्व करोगे तो डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू इक्वल टू जीरो आनी चाहिए। तो हमने यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जब इक्वल टू जीरो करी तो हमें कंडीशन ऑफ टेंजेंसी मिली। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी जो हमें यहाँ पर मिली वो ए बाय एम के बराबर मिली, c is equal to a by m. तो हमने यहाँ पे सी के जगह उसको चिपका दी।
कि c की वैल्यू अगर a by m के बराबर होगी तो आपकी जो लाइन है वो टेंजेंट हो जाएगी। तो हमने बोला बढ़िया बात है, हमने इसको याद कर लिया, y is equal to mx plus a by m, this is very very important, very very important, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, छह बार बोल दिया तो ये तो इंपॉर्टेंट है। तो आपको यहाँ पर ये तो याद करना ही है, है ना, इसको तो मिस आउट करना ही नहीं, y is equal to mx plus a by m तो हम सबको याद होना ही चाहिए। लेकिन यही काम हम जो डेरिवेशन में अभी डिस्कस कर रहे थे ये बाकियों के साथ भी कर ही सकते हैं, राइट। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे कि अच्छा ठीक है, ये आपके इसमें parabola है, आप यहाँ पे मान लो कि y is equal to mx plus c is the tangent. अगर y is equal to mx plus c आपके यहाँ पे टेंजेंट है, आपको यहाँ पे कांस्टेंट अभी नहीं पता, तो आप क्या बोलोगे कि यार इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। इन दोनों को अगर आप यहाँ पे सॉल्व करोगे तो फिर से आपको जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलेगी उसका डिस्क्रिमिनेंट आप इक्वल टू जीरो कर सकते हो। जब डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू जीरो करोगे तो आपको यहाँ पे एक पर्टिकुलर c का वैल्यू मिल जाएगा, और वो c का वैल्यू कितना निकल कर आएगा, माइनस ऑफ ए बाई एम निकल कर आएगा। पहले प्लस ए बाई एम निकल कर आया था, इस बार माइनस ए बाई एम निकल कर आएगा। तो यहाँ पे आप इस्तेमाल करोगे तो आपको यहाँ पे अपनी, अ, टेंजेंट की इक्वेशन मिल जाएगी। और ऐसे ही आप यहाँ पे मेहनत अगले वाले के लिए कर सकते हो, ऐसी अगली मेहनत आप यहाँ पे भी कर सकते हो, ठीक है। y is equal to m x plus c है ना, देखो यहाँ पर y equal to m x, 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 आपको यहाँ पे c की ही वैल्यू बेसिकली ढूंढनी होती है, मतलब आपको कंडीशन ऑफ टेंजेंसी ढूंढनी होती है। कंडीशन ऑफ टेंजेंसी ढूँढने का आपका तरीका चेंज थोड़ी हो जाएगा, parabola चेंज हो जाएगा। तो कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का तरीका तो यही है कि आप यहाँ पे दोनों को सॉल्व करो, y equal to m x plus c को सॉल्व करो parabola के साथ में, और डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू इक्वल टू जीरो करोगे तो आपको यहाँ पे c का वैल्यू मतलब कंडीशन ऑफ टेंजेंसी पता चल जाएगी। बट, बट अगर आप यहाँ पे वापस अगर सोचो तो यहाँ पर मेन प्रॉब्लम अब हमारे अंडरस्टैंडिंग का तो है ही नहीं, समझ में तो आ ही गया है हमें कि यहाँ पे ये इक्वेशंस कैसे आएँगे, हमने एक बार और डिस्कस कर लिया कि देखो ऐसे आएँगे, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि एग्जाम में जब यूज करने का मौका आएगा तो ये सब हमें याद कैसे रहेगा। तो more important is the discussion where we get to know कि भाई ये सब दिमाग में उतरेगा कैसे, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ये मान लेना चाहिए कि यहाँ पर जो लिखा है वो सब सही है और आपको ये सारी चीजें सही है, तो याद करना है तो याद कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज डिराइव कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे एक एक जो है कंडीशन डिराइव करो खुद से, you are most welcome to do that. लेकिन हम यहाँ पे अगर कुछ पैटर्न स्टडी कर लेंगे तो हमें याद करने में आसानी हो जाएगी, या फिर हो सकता है कि आपको आज के बाद में कभी याद करने की जरूरत ही ना पड़े, आप मतलब रेडी हो जाओ फॉर्मूला यूज करने के डायरेक्टली, ऐसा भी हो सकता है। देखो यहाँ पे ध्यान से, आप यहाँ पे ये सोचो कि यार कितना ही चेंज है इसके अंदर, ये जो ग्रीन वाली इक्वेशन है y equal to m x plus a by m, ये तो हमने याद कर ही लिए, ये तो करना ही है याद, ठीक है। तो y equal to m x plus a by m तो आपने याद कर ही लिया है, उसके कंपैरिजन में यहाँ पर आप देख रहे हो कि केवल माइनस साइन का चेंज है। तो क्या हम यहाँ पे कुछ रिलेट कर पा रहे हैं कि parabola में हमने क्या चेंज किया और उसके चलते अपनी टेंजेंट की इक्वेशन में क्या चेंज हुआ?
तो अगर ये मेरा ओरिजिनल parabola है और ये ओरिजिनल टेंजेंट की इक्वेशन है, तो मैं ये समझ रहा हूं कि ये नए वाले parabola तक जाने के लिए मैंने यहां पे ए की जगह माइनस ए कर दिया है बस। क्या कर दिया मैंने, ए की जगह माइनस ए लिख दिया। तो ए की जगह अगर मैं माइनस ए लिख दूंगा तो ये बनेगा ना। तो जो काम आप parabola में यहां से यहां तक जाने के लिए कर रहे हो, ए को रिप्लेस करना चाहते हो माइनस ए से, वही सेम काम अगर आप यहां पे भी कर दोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा। बहुत सही चीज है ये तो, मतलब मुझे इसको याद करने की जरूरत नहीं है। अगर मुझे ऊपर वाला याद है जो याद करना ही है, तो आप उसके अंदर बस चेंज क्या करना है उतना याद कर लो कि अगर यहां पर आगे एक माइनस साइन दिखाई दे रहा है तो यहां पर भी आप माइनस कर लेना। लेकिन ऐसे भी याद मत करो, ये तो बहुत ही क्रूड तरीका याद करने का। सही तरीका क्या है जो एग्जैक्टली काम करेगा? आपने अगर ए की जगह माइनस ए किया है तो टेंजेंट की इक्वेशन में भी ए की जगह माइनस ए कर दो, आपका सही आंसर आता है। वैसे और एक चीज नोटिस करो कि अगर आप यहां पे है ना समहाउ ये पता कर लो कि थर्ड वाले parabola की टेंजेंट की इक्वेशन ये है, अभी आपको पता नहीं है, अभी हमने डिस्कस किया नहीं है इसको, लेकिन चलो अगर आप इसको पता कर लो, ऐसा मान के चलते कि आपने कर ली मेहनत, y is equal to m x minus a by a m square यहाँ पे आंसर आ गया, y is equal to m x minus a m square यहाँ पे आंसर आ गया। और अगले वाले में अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ पे बस माइनस का प्लस हो गया। तो क्या यही सेम बात आप फिर से यहाँ पे लगते हुए देख पा रहे हो क्या कि इस parabola से इस parabola तक आने के लिए आपने क्या किया, x square is equal to plus four a y and x square is equal to minus four a y. यहां से यहां तक आने के लिए आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपने बस ए की जगह माइनस ए लिख दिया है। और अगर parabola में ही आपको ये फील हो रहा है तो उनकी टेंजेंट्स में भी यही फील होना चाहिए ना कि अगर यहां पे आपने ए की जगह माइनस ए कर दिया तो यहां पर भी आप ए की जगह माइनस ए कर दो। जैसे आप यहां पे माइनस ए करोगे तो माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा। बढ़िया बात है। तो अगर आपको ये चमक गया है कि बस ए की जगह माइनस ए, ए की जगह माइनस ए करने से आपके यहाँ पे इक्वेशन जनरेट हो रहे हैं, मतलब आपको इनको तो याद करने की जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं। और ऊपर वाला आप ऑलरेडी याद कर चुके हो, तो अगर आप थोड़ी सी मेहनत करके ये वाला भी अगर याद कर लो तो आपकी प्रॉब्लम खत्म ही हो जाएगी। याद कर लो अभी कभी, y is equal to m x minus a m square, y is equal to m x minus a m square. लेकिन हर बार की तरह मैं आपको पहले समझा देता हूं कि यहां पर भी एक्चुअली एक ट्रांजिशन हम सोच सकते हैं। जैसे ए की जगह माइनस ए हमने एक ट्रांजिशन सोचा, वैसे अगर आप यहां पे रिलेट करना चाहोगे अपने ओरिजिनल ग्रीन शेडेड parabola को y square equal to four x को कंपेयर करना चाहते हो अगर आप इस थर्ड parabola के साथ में, तो भी आप यहाँ पे एक ट्रांजिशन बढ़िया सा देख पाओगे। अगर आपको फर्स्ट से थर्ड पे डायरेक्टली जंप करना है then the jump is created by exchanging x and y. देखो यहां पे ध्यान से, जहां पे y लिखा है वहां पे x आ गया, जहां पे x लिखा है वहां पे y आ गया। तो अगर parabola की इक्वेशन में आपको x और y एक्सचेंज करके नया parabola जनरेट करते आ रहा है तो टेंजेंट की इक्वेशन में भी x और y को एक्सचेंज करके आपकी करेक्ट इक्वेशन आ जानी चाहिए। This is actually what works. देखो यहां पे ध्यान से, आपको यहां पर क्या पता है, आपको पता है कि अगर आपका parabola y square is equal to four a x है तो इसके अंदर टेंजेंट की जो इक्वेशन आपकी बनती है वो y is equal to m x plus a by m बनती है।
और अगर आप यहाँ पे अब x square is equal to four a y की टेंजेंट लिखना चाहते हो, then in that case the suggestion is कि क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आने के लिए आपने y की जगह x और x की जगह y किया है, तो यहाँ पर भी आप वही काम कर दो, y की जगह x और x की जगह y कर दो और आपका आंसर आ जाए। ठीक है, तो हम यहाँ पे सोच रहे हैं अरे वाह ये तो बहुत बढ़िया हो गया है ना। तो अब इसको बस मेरे ख्याल से ऐसा लिखने की जरूरत है, y इक्वल टू समथिंग करके देखते हैं, इसको y इक्वल टू समथिंग बना के देखते हैं। तो अगर हम यहाँ पे y इक्वल टू समथिंग बनाने के लिए जा रहे हैं तो पहले तो कांस्टेंट इस तरफ लेके आते हैं, फिर y m से डिवाइड कर लेंगे। तो x minus a by m is equal to m y, और अगर मैं m से डिवाइड कर दूँगा तो y इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, m से डिवाइड करके यहाँ पे आपके इसमें वन बाय एम के साथ में x आ रहा है और यहाँ पर नीचे m जब आया तो आपको यहाँ पे minus of a by m square मिल रहा है। अभी तो गड़बड़ हो गई, ये तो कुछ अलग आ गया। तो ये लॉजिक क्या फेल हो गया? नहीं, ये लॉजिक फेल नहीं हुआ है, हमारा जो इंटरप्रिटेशन है वो थोड़ा सा और इंप्रूव हमें करना पड़ेगा बस। आप यहाँ पर क्या देख रहे हो, आप यहाँ पे स्लोप फॉर्मेट में सारी की सारी टेंजेंट्स की इक्वेशन देख रहे हो, और स्लोप होता क्या है, x का कोएफिशिएंट होता है। x के साथ में जो लिखा हुआ होता है उसी को हमने m बोलना चाहिए, x के साथ में जो लिखा हुआ है उसको हमने वन बाय एम थोड़ी बोलना चाहिए, x के साथ में जो लिखा हुआ है उसको हमने m बोलना चाहिए। अभी हमने पता है किसको m बोल दिया है, y के साथ में जो लिखा हुआ है उसको हमने m बोल दिया है। तो एक्सचेंज तो करना है, एक्सचेंज करने से सही आंसर तो आ चुका है, लेकिन यहाँ पे ध्यान दो कि ये जो है ये स्लोप थोड़ी है उस लाइन का, इस लाइन का स्लोप तो वन बाय एम है, तो m बार बार बोल के कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। इसलिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये क्योंकि स्लोप है ही नहीं तो आप इसको m डैश कर दो, है कि नहीं, ये m, m, m मतलब स्लोप होता है। हम यहाँ पे अगर इसको m से रिप्रेजेंट करें तो कंफ्यूज हो रहे हैं। तो हमने क्या किया यहाँ पे इनिशियली आपने एक्सचेंज तो किए, लेकिन एक्सचेंज करने पे हमने यहाँ पे जहाँ जहाँ m लिखा हुआ था ना उसकी जगह m डैश भी कर दी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर भी m डैश अगली स्टेप में नजर आएगा और यहाँ पर भी m डैश आपको अगली स्टेप में नजर आएगा, ठीक है। यहाँ पे m डैश का स्क्वायर होगा। तो अब यहाँ पे आपका वो इक्वेशन आ जाएगा जो आपको चाहिए था। आप यहाँ पर देखो कि आपको अब ये जो भी ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है क्योंकि वो x का कोएफिशिएंट है तो इसी को m बोलना चाहिए ना आपने, इसी को m बोलना चाहिए। X का जो कोएफिशिएंट होता है y is equal to mx plus c में, वही तो स्लोप होता है, ठीक है। तो the idea is to replace one by m dash with m, and when we do that, and when we do that I guess we get our final answer, ठीक है। चेक करो एक बार, आ रहा है क्या, क्या बनेगा यहाँ पे, y is equal to mx minus a m square. यही आपको बेसिकली याद करना है, y is equal to mx minus a m square. फंडा क्लियर हुआ? तो आपको यहाँ पे जो ट्रांजिशन वाला स्टेप है वो कौन सा करना है, x और y को एक्सचेंज करना है, और आपके यहाँ पे थर्ड रो भी जनरेट हो जाएगी।
बट क्योंकि यहाँ पे आपको एडिशनल दो तीन स्टेप्स करने पड़ रहे हैं तो इट इज सजेस्टेड कि आप इसको अलग से ना मेहनत करके इसको एटलीस्ट याद कर लो, ठीक है। ये अच्छी इक्वेशन है, ये आपको बेसिकली, अ, वर्टिकली ओरिएंटेड पैराबोलास जो होते हैं उनकी टेंजेंट्स लिखने में हेल्प करती है इक्वेशन। सो आपकी इतनी सारी मेहनत मैंने कम कर दी है, आपको यहाँ पर जो है स्लोप फॉर्मेट, सॉरी आपको यहाँ पे पॉइंट फॉर्मेट और पैरामीट्रिक फॉर्मेट तो मैंने मना ही कर दिया, याद मत करो, ठीक है। वो आपको समझा दिया है कि कैसे आएगा। यहाँ पर भी मैंने आपको ये सेकेंड रो और फोर्थ रो मना कर दिया याद करने से, ठीक है। थर्ड रो ही एक्स्ट्रा बचती है बस। आप थर्ड रो को अलग से अभी फोकस में लेके इसको याद कर लो। तो इससे होगा क्या कि आपको ये जहमत नहीं उठानी पड़ेगी, although there is a way out, जैसे कि हमने अभी डिस्कस किया कि एक्स की जगह वाई और वाई की जगह एक्स करने से आपकी यहाँ पे बात बन जाती है, लेकिन तब भी आप यहाँ पे इसको अलग से तो याद कर ही लो, y is equal to m x minus a m square, y is equal to m x minus a m square, और आपको यहाँ पे अभी अपनी पूरी प्रॉब्लम सॉल्व होते हुए नजर आ जाएगी। क्लियर हो गया? इक्वेशन तक आ गई बात समझ में? अब इक्वेशन तक अगर बात समझ में आ गई तो आपको दिखाई देगा कि सर अभी तो एक और कॉलम है इसके अंदर, ये क्या है? तो ये आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का इंपॉर्टेंस तो है, क्योंकि अभी अभी हमने जो JEE advanced 2014 का क्वेश्चन सॉल्व किया उसके अंदर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से तो हम, हमने आर और एस के वैल्यू निकाले थे, याद है? एम की वैल्यू प्लस वन माइनस वन डाल के यही वाला कोऑर्डिनेट हमने इस्तेमाल किया था। तो a by m square comma two a by m हमें अगर याद नहीं होता तो क्वेश्चन और लेंथी हो गया होता, फिर यहाँ पे फाइंड करने के लिए हमें उसकी भी कॉमन कॉर्ड वगैरह कुछ काम करना पड़ता, ठीक है। तो ये वाला टेबल भी आपको याद तो होना चाहिए, लेकिन क्या हम यहाँ पे अब इनको याद करें या कोई बेटर तरीका हो सकता है? तो इसमें भी बेटर तरीका है हमारे पास। आपको अगर याद हो तो ये जो हमारे पास में रिजल्ट आया था a m square comma two a by m, ये बेसिकली हमारा जो पैरामीट्रिक, अ, फॉर्मेट में A T square comma two A T होता है उसी को चेंज करके आया था। हमने यहाँ पर जो दो स्टेप्स किए थे आपको याद दिलाता हूँ क्या है। यहाँ पे हमने पहले यहाँ पर, अ, ये सोचा कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है वो तो A T square comma two A T होता है इस पर्टिकुलर parabola के लिए, A T square comma two A T होता है in terms of t. And then we also found कि what is the relation between m and t. तो यहां पे लिख लेते हैं, अगर मैं रिलेशन लिख लूं एम और टी के बीच में, यहां पे लिख लेते हैं कोने में, ठीक है। There is one more information that we found कि इस पर्टिकुलर parabola के लिए m is equal to one by t के बराबर है। तो हमने सोचा यार देखो पॉइंट का कोऑर्डिनेट तो है ही है, आपको टी के फॉर्मेट में अच्छा नहीं लग रहा, आप एम के फॉर्मेट में आंसर करना चाह रहे हो तो कर लो। आप यहाँ पे टी के जगह वन बाय एम रिप्लेस कर दो। जैसे ही आपने टी की जगह वन बाय एम रिप्लेस किया आपका आंसर आ गया। सो, एक बात मैं आपको फिर से याद दिलाता हूं कि टी के फॉर्मेट में पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट तो आपको सभी के याद ही है ना, और नहीं भी याद है तो कौन सी बड़ी बात है, खुद से लिखो। चलो अभी लिख के दिखा दें आपको इसका पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट लिखना है तो क्या डालने से ज्यादा अच्छा आंसर आएगा, यहाँ पे माइनस ए टी स्क्वायर डालने से अच्छा आंसर आएगा। माइनस ए टी स्क्वायर अगर आप यहाँ पे डालोगे तो ये four a square t square बनेगा। Four a square t square का अंडर रूट कितना हो जाएगा, टू ए टी हो जाएगा।
ठीक है, अगले वाले के लिए सोचो, अगले वाले में आप यहाँ पे y की वैल्यू अगर ए टी स्क्वायर डालोगे तो फायदा होगा, तो y की वैल्यू आपको ए टी स्क्वायर डालना है। अगर y की वैल्यू आप ए टी स्क्वायर डालते हो तो आपको यहाँ पे four A square T square मिलता है, उसका अंडर रूट लेके x का वैल्यू टू ए टी निकलेगा, तो यहाँ पे टू ए टी आएगा। ठीक है, और वैसे ही आप लास्ट वाले के अंदर क्या करोगे, y का value minus A T square डालोगे, y का वैल्यू जो माइनस ए टी स्क्वायर डालोगे तो आपको यहाँ पे four A square T square मिलेगा, उसका अंडर रूट लेके आपको टू ए टी मिलेगा। ठीक है, तो पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट ऐसे याद थोड़ी करने हैं आपको, वो तो जो भी क्वेश्चन आएगा उसके हिसाब से आप यहाँ पे अपने पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट्स है ना जनरेट कर सकते हो। But important is to know कि अब m और t में क्या रिलेशन है। जैसे कि यहाँ पर हमें m और t का रिलेशन याद था तो हमने क्या किया, याद नहीं था एक्चुअली हमने डिराइव किया था। यहाँ पर भी आप डिराइव करने वाला स्टेप कर सकते हो, dy by dx करके हमने डिराइव किया था, याद है आपको, parabola को डिफरेंशिएट करके हमने बेसिकली वो रिलेशन जनरेट किया था। बट इंटरेस्टिंग थिंग इज कि यहाँ पर जो आपके m और t में रिलेशन आते हैं वो भी एक बहुत बढ़िया पैटर्न को स्टडी कर रहे हैं, है ना, सॉरी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। तो आप उस पैटर्न को स्टडी करो जरा। पहले वाले के लिए m is equal to one by T है, जो हम यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से dy by dx निकाल के कैलकुलेट कर चुके हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ पर हमने रैंडमली कुछ ले लिया है, m is equal to one by T आया है डिफरेंशिएशन करके। तो यहाँ पर क्योंकि बस आपका प्लस की जगह माइनस हो गया है, इसीलिए यहाँ पर भी आपको बस प्लस की जगह माइनस हो जाएगा, विच इज वेरी ऑब्वियस। हम जब डिफरेंशिएट करोगे तो माइनस आएगा कि नहीं आएगा एक्स्ट्रा, तो इसलिए वहाँ पे एक्स्ट्रा माइनस आया। तो फर्स्ट वाले में m और t का relation m is equal to one by T है, नीचे वाले में m is equal to minus one by T है। उसके नीचे वाले में अगर आप x और y को एक्सचेंज कर दोगे तो आपका रेसिप्रोकल हो जाएगा ना स्लोप, समझ रहे हो? आपके लिए यहाँ पे अब आपने क्या सोचना चाहिए, यहाँ पर आपने सोचना चाहिए कि आप यहाँ पे सेम कैलकुलेशन करो लेकिन with respect to x differentiate इसको क्या था ना, इसको with respect to y differentiate करो। तो यहाँ से आपको इसमें जो निकल कर आएगा वो dx by dy निकल कर आ जाएगा instead of dy by dx। तो dx by dy आपका यहाँ पे वन बाई टी के साथ में मैच करेगा, तो आप उसको रेसिप्रोकल कर लोगे तो आपके इसमें यहाँ पे जो m और t का रिलेशन है वो सीधा सीधा हो जाएगा कि m is equal to t। Differentiate करके आपने देखना चाहिए अगर आपको अच्छे तरीके से समझना है। और इन दोनों में तो क्या रिलेशन है, इन दोनों में तो रिलेशन है कि यार यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस है, तो अगर यहाँ पे t आया तो यहाँ पर माइनस टी आ जाएगा। ठीक है, so rather than learning these values which are a bit confusing, है ना, ये वैल्यूज फिर से मैं एनकरेज नहीं कर रहा हूँ, आप याद करो। आपने इस पर्टिकुलर टेबल में इसका मतलब क्या क्या याद करना है, आपने इस टेबल के अंदर ये वाला इक्वेशन याद करना है, मे बी ये वाला आपका कोऑर्डिनेट अगर आपको याद हो गया तो अच्छी बात है, और ये वाला इक्वेशन याद करना। इसके अपने जो भी कुछ है आप यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करते करते जनरेट करो। ये वाला जनरेट कैसे करेंगे, इसकी जगह माइनस डाल दिया, ये वाला कैसे जनरेट करेंगे, ए की जगह माइनस डाल दिया। ये कोऑर्डिनेट्स कैसे जनरेट करेंगे, आपको ऑलरेडी यहाँ पे पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट्स पता है। अब इस रिलेशन को याद कर लो, ये जो लाल कलर से लिखा है इस रिलेशन को याद कर लो और फिर चेंज कर करके अपना काम चला लो।
ठीक है, ये एक्चुअली सारे वैल्यूज याद करने से आसान काम बता रहा हूं आपको। अगर ये m is equal to one by t already अगर याद है ना, तो बाकी तो आपको ऑलरेडी समझ में आ रहे हैं कि इसके लिए माइनस वन बाई टी होना चाहिए, इसके लिए टी होना चाहिए, इसके लिए माइनस टी होना चाहिए। इसमें याद करने में कौन सी प्रॉब्लम है? अब बस आप यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे एम और टी बराबर है, तो भाई ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू आपको सेम दिख रहा है कि नहीं? क्योंकि यहाँ पे टी की जगह डायरेक्टली एम आ गया, यहाँ पे टी की जगह डायरेक्टली एम आ गया, और इसके अंदर एम के साथ में आपका माइनस का रिलेशन है, तो टी के प्लेस में माइनस एम रिप्लेस करो, टी के प्लेस में माइनस एम रिप्लेस करोगे तो माइनस टू एम हो गया, और टी के प्लेस में माइनस एम रिप्लेस करोगे तो स्क्वायर के वैसे अभी भी आपका एक माइनस आपको नजर आ रहा है। ऐसे याद करने हैं आपको ये टेबल, अदरवाइज अगर आप यहाँ पे सोचोगे कि आप बस ऐसे ही रट्टा मारते हो जैसे है ना, वैसे रट्टा मारो केमिस्ट्री वाला, तो वो यहाँ पर काम नहीं देगा, क्योंकि इतना छोटा छोटा वेरिएशन है इसके अंदर। यहाँ पे दोनों माइनस है, यहाँ पे दोनों प्लस है, यहाँ पे दोनों माइनस है, यहाँ पे दोनों प्लस है, यहाँ पे एम ऊपर है, यहाँ पे एम नीचे है। ये सारी चीजें एग्जाम में जब बहुत प्रेशर होता है ना, तो हमें एकदम से याद नहीं आती कि यार कौन सा, जैसे बच्चे कल बोल भी रहे थे, जो मॉक टेस्ट वाला मैंने सेशन लिया था उसके अंदर बच्चे बोल रहे थे कि हम एग्जाम में जाते हैं तो सारे फॉर्मुलेज भूल जाते हैं, क्योंकि आपने लिटरली उसको केमिस्ट्री की तरह याद करने की कोशिश करी है। अब केमिस्ट्री में तो लॉजिक थोड़ा कम ही मिलेगा ना आपको, है ना, वहां पर तो आपको याद करना ही पड़ता है, लेकिन यहां पर तो लॉजिक है, so why not to use it. ठीक है, तो आप इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर जो जो मैंने मार्क किया है उन चीजों को अच्छे तरीके से, है ना, नोट डाउन कर ले। Specially this also I will mark separately as a star mark, ठीक है, कि ये वाला कॉलम आपको अलग से याद रखना चाहिए। याद हो गया होगा वैसे, इसके अंदर जहां जहां मैंने स्टार मार्क लगाया है वो सारी चीजें आपको याद तो हो गए होंगे। ठीक है, तो ये अच्छी बात, बढ़िया। तो हमने अभी यहाँ पर जो डिस्कशंस किए हैं उसमें हमें क्लियर हो गया कि यार अब किसी भी parabola की टेंजेंट हमसे पूछ ली जाए हम आंसर कर देंगे उसको। तो क्या आप ये वाला क्वेश्चन आंसर कर सकते हो? Find the equation of common tangent to the parabola y square is equal to 4ax and x square is equal to 4by. Try करें सारे बच्चे इसको। यस, हम्म, क्वेश्चन करो। You have one problem, okay, बता दो फिर, एक ही है तो। अ, मधु, अगर आपने टू डॉट देखा है तो आप यहाँ पे प्रैक्टिस के ऊपर और ज़्यादा फोकस करो, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पे, अ, अगर बस लर्निंग ही लेते रहोगे तो आपको वो जो नेक्स्ट लेवल का ग्रोथ है, जो खुद की प्रैक्टिस करके डाउट सॉल्व करके मॉक टेस्ट देके आता है, वो करने का समय थोड़ा सा कम पड़ेगा। ठीक है, तो आपने यहाँ पे अगर एक बार देखा हुआ कुछ भी तो आपको या तो रिविजन पर्सपेक्टिव से देखना चाहिए कि आप यहाँ पे जल्दी से रिवाइज कर लोगे, एक बार ये वाला लेक्चर भी देख लिया मैंने, ठीक है, फुल लेंथ लेक्चर मेरे ख्याल से आपने फिर फॉलो नहीं करना चाहिए। ठीक है, एक बार देखने में अगर समझ में आ गया है तो, अगर एक बार देखने में समझ में नहीं आया तो फॉलो करना पड़ेगा फिर आपको फिर से। ठीक है, ओके। अ, मैंने कौन सी ईयर में आईआईटी क्लियर किया था? इन 2007।
Alright, find the equations of the common tangents to the parabola y square is equal to four a x and x square is equal to four b y. तो यहाँ पर हम एक बहुत ही सिंपल सा काम कर सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि यार आ, ये दोनों ही पैराबोलास हमारे लिए अब स्टैंडर्ड बन चुके हैं। हमें उसकी भी स्लोप फॉर्मेट में इक्वेशन याद है, इसकी भी स्लोप फॉर्मेट में इक्वेशन याद है। And why am I selecting slope format? क्योंकि अगर आप यहाँ पे दोनों अपने कर्व्स को अगर देखोगे, ठीक है, तो एक आपके इसमें इस तरीके से है और एक आपके इसमें इस तरीके से। तो आपको यहाँ पे अब कॉमन टेंजेंट कैसी नजर आएगी ये तो आपको बेसिकली दिख रहा होगा कि कॉमन टेंजेंट आपकी ये है। ऑलराइट, कॉमन टेंजेंट आपकी ये है। तो अगर ये आपकी कॉमन टेंजेंट है तो यहां पर जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है दोनों के ऊपर वो तो अलग अलग है ना। ये वाला पॉइंट ब्लू वाले के ऊपर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट यहां पर है, है ना, और आपके ग्रीन वाले के ऊपर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट यहां पर है। तो हम यहाँ पे पॉइंट फॉर्मेट का तो इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहेंगे, पैरामीट्रिक फॉर्मेट का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहेंगे। इसके पहले भी जब हमने कॉमन टेंजेंट के क्वेश्चंस को सॉल्व किया है तो हमने हर बार क्या नोटिस किया है कि स्लोप फॉर्मेट ही हमारी अल्टीमेटली हेल्प करता है, क्योंकि अगर यहां पे कुछ कॉमन है तो क्या है कि यार इस लाइन का स्लोप इस parabola के लिए भी वही है और इस parabola के लिए भी वही है। तो हम यहां पर अभी स्लोप फॉर्मेट में दोनों के नजरिए से इस ब्लैक लाइन की इक्वेशन लिखना चाह रहे हैं, इस एक ही लाइन की इक्वेशन जो दोनों को टेंजेंट है अलग अलग पैराबोलास के नजरिए से लिखना चाह रहे हैं। तो अगर मैं यहां पर पहले वाले को पकड़ूं, ग्रीन वाले को अगर मैं पकड़ूं, तो आपका ग्रीन वाला parabola कौन सा है, y square is equal to four a x. अगर मैं इसके टेंजेंट की इक्वेशन लिखता हूं तो ये तो मेरे पास क्या आती है, y is equal to m x plus a by m आती है। और अगर मैं अपने ब्लू वाले parabola को पकड़ता हूं तो मेरे पास में parabola की इक्वेशन क्या है, x square is equal to four b y. और अगर मैं इसके टेंजेंट लिखना चाह रहा हूं तो मुझे अभी याद हो गया है, मैंने उस टेबल के अंदर एक ही स्टार मार्क किया था, है ना, यहाँ पे जिसको याद करना है एडिशनली, तो वो हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे y is equal to m x minus a m square, isn't it? X square is equal to four a y का ही यहाँ पर ये हमने इक्वेशन याद किया है। लेकिन अब यहाँ पे ध्यान से देखो, x square is equal to four a y के लिए ये आती है, तो x square is equal to four b y के लिए क्या हो जाएगा, ए की जगह बी करना है, बस वेरिएबल का नाम चेंज किया उसने, ठीक है। तो हम अगर ये काम करें x square is equal to four b y के लिए अगर मैं अपनी टेंजेंट की इक्वेशन लिखूं, so it should become y is equal to m x minus b m square, y is equal to m x minus b m square, ठीक है। तो हम यहां पर क्या कर सकते हैं, अब बोल सकते हैं कि यार अल्टीमेटली दोनों ही है तो इस ब्लैक लाइन की ही इक्वेशन ना। अगर दोनों ही आपके यहाँ पे ब्लैक लाइंस की इक्वेशन है तो आप यहाँ पे इनको कंपेरेबल बोल के इक्वेट कर सकते हो। तो आपका y और y तो आपस में इक्वल दिख ही रहा है, mx mx आपस में इक्वल दिख रहा है, मतलब ये दोनों वैल्यूज भी आपस में बराबर होनी चाहिए। जैसे आप यहाँ पे कंपेयर करते हो आपको यहाँ पर अपना m का वैल्यू मिल जाता है। कॉन्स्टेंट्स बेसिकली यहाँ पर बस कंपेयर करने लायक बचे हैं, बाकी तो यहाँ पर इक्वल ही है। तो a बाय एम जो है वो सीधा सीधा आपका माइनस बी एम स्क्वायर के बराबर होना चाहिए, मतलब एम क्यूब का वैल्यू आपका कितना होना चाहिए, माइनस ए बाय बी के बराबर होना चाहिए। और इसलिए यहां पर आपका जो m है वो कितना हो जाएगा, cube root of.
M हो जाएगा आपका यहाँ पे माइनस ऑफ ए की power one by three upon B की पावर वन बाई थ्री। आपको m पता करने में इंटरेस्ट क्यों है? क्योंकि टेंजेंट की इक्वेशन तो आपको ऑलरेडी पता है, बस आपको m ही नहीं पता था। तो अब ये जो आपके उसमें m आया है आफ्टर कंपैरिजन, ये अगर आप इस्तेमाल कर लोगे, किसी भी एक में इस्तेमाल कर लो, लेट से इसमें इस्तेमाल करना चाह रहे हो, ठीक है, अगर आप किसी भी एक में इस्तेमाल करोगे तो आपको यहाँ पर अपना फाइनल आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या मिलेगा आपको, therefore equation of tangent, therefore equation of tangent जो आपको यहाँ पर मिलेगी वो क्या बननी है, ये बननी है आपकी y is equal to m, m की वैल्यू कितने निकली, माइनस ऑफ a की power one by three upon b की power one by three into x, उसके साथ में कितना आ रहा है, प्लस a बाय एम। अब m जब नीचे आएगा तो माइनस ऑफ a की पावर वन बाई थ्री यहां पे आएगा और b की पावर वन बाई थ्री चला जाएगा ऊपर, ठीक है। तो हम यहाँ पे अब इसको सिंप्लीफाई करने के बारे में सोच सकते हैं। यहाँ पे ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, तो आपको a की पावर टू बाई थ्री ऊपर बचता हुआ नजर आना चाहिए। अगर a की पावर वन बाई थ्री कैंसिल होता है a के साथ में तो a की पावर टू बाई थ्री आपका बचता है, ठीक है। अच्छा, और ये b की पावर वन बाई थ्री नीचे है, तो मैं सोच रहा हूं पूरी इक्वेशन को b की पावर वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं। तो अगर मैं b की पावर वन बाई थ्री से इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो ये b की पावर वन बाई थ्री के साथ में y, यहां पर b की पावर वन बाई थ्री कैंसिल हो जाएगा, इसलिए माइनस ऑफ a की power one by three into x, ये वाला माइनस भी ऊपर ले आते हैं, और अगर b की पावर वन बाई थ्री इसके अंदर आएगा तो ये b की पावर टू बाई थ्री हो जाएगा। ये ऑलरेडी आपका a की पावर टू बाई थ्री है, उसके साथ में b की पावर टू बाई थ्री आपका आ गया। तो सब कुछ एक साइड ले आते हैं, आपके इसमें सुंदर सी एक इक्वेशन आ रही है, वही आपका फाइनल आंसर होना चाहिए। A की power one by three into x plus b की power one by three into y is equal, sorry is equal to भी इसको भी लेफ्ट हैंड साइड में ले आते हैं, माइनस साइन है यहाँ पे तो थोड़ा अच्छा लगेगा, इस साइड ले आएंगे तो। सो प्लस a की power two by three and b की power two by three. So this is the equation of common tangent. Alright, तो कंपैरिजन करने वाला आइडिया आपने पहले भी बहुत बार इस्तेमाल किया हुआ है। एक ही चीज को अलग-अलग नजरिए से जब हम देखते हैं तो हम जो इक्वेशन जनरेट करते हैं वो तो अलग दिखाई देती है, लेकिन फिर हम ये लॉजिक देते हैं कि अलग क्यों दिखाई देनी चाहिए, इन्होंने इन्होंने तो सेम दिखाई देना चाहिए क्योंकि हमने तो सेम ही फिगर का इक्वेशन लिखा है। तो वहां से कंपेयर करके आपके इसमें कुछ ना कुछ कंडीशन डेवलप हो जाती है। That is how the comparison वाला approach works in coordinate geometry, ठीक है। सो और एक सवाल करते हैं, चलो ये आई I T JEE 2006 का सवाल है, ये देखो आपको करते आएगा क्या, ये भी दो स्टेप का सवाल है, एकदम सिंपल है एकदम, लेकिन आपको करते आ रहा है क्या, जल्दी चेक करो। यस, हम्म, The equations of the common tangents, common tangents to the parabola y is equal to x square and y is equal to minus of x minus 2 का होल स्क्वायर। डायरेक्ट क्वेश्चन है एकदम, आईआईटी JEE में आ चुका है लेकिन, ठीक है। ऑलराइट, सो, uh, हम यहाँ पर पहले तो अपने, uh, पैराबोलास जो गिवन है उनको पहले अच्छे तरीके से लिख लेते हैं, क्या कहते हैं, ठीक है। सो आपके उसमें जो पहला वाला है वो बनेगा यहाँ पे x square is equal to, uh, four a y, है ना। ये parabola मेरा इस तरह से लिखूंगा तो मुझे थोड़ा आइडिया लगेगा कि यहाँ पर ए वगैरह कितना होना चाहिए, ठीक है। X square is equal to four a y, x square is equal to four a y वाला ये parabola है। और अगर मैं यहाँ पर भी ध्यान से देखूं तो यार इसने ये गड़बड़ लिखा हुआ है, ये बेसिकली एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर इक्वल टू होना चाहिए। जैसे कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू मैंने लिखा ना, इस तरफ ला के एक्स स्क्वायर को इस तरफ लिया और वाई को उस साइड भेजा, वैसे ही एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर इस तरफ लिखा हुआ ज्यादा अच्छा लगेगा, हमें कंपेयर करने में आसानी हो जाएगी। तो माइनस मैंने इस साइड भेज दिया है ऑलरेडी, माइनस मैंने इस साइड भेज दिया और फिर से यहाँ पर जो है मेरे पास, अ, फोर अगर दिखाई देगा तो अच्छा लगेगा, तो फोर से मल्टीप्लाई डिवाइड यहाँ पे फर्दर हम कर लेते हैं, ठीक है। So I guess these are our standard parabolas, x square is equal to four a y and x square is equal to minus four a y. और क्या अब मैं इनके ऊपर कॉमन टेंजेंट्स अगर लिखना चाह रहा हूं तो स्लोप फॉर्मेट में लिखने से फायदा होगा, फिर कंपेयर कर लेंगे, है ना। आइडिया तो मेरे ख्याल से अब सबको समझ ही चुका होगा। सो हमारे यहाँ पर जो दोनों के लिए ही, अ, इक्वेशन यूज होने वाला है देखो कौन सा है। अ, यहाँ पर हम यूज करेंगे y is equal to m x minus a m square, ठीक है। ये वाला जो स्टैंडर्ड इक्वेशन आपको मैंने स्टार मार्क करके याद करने के लिए बोला था वो इसलिए था क्योंकि इनका इस्तेमाल देखा गया है, है ना। अगर आपको ये पता होगी तो इसको आप चेंज वगैरह करके आप इस्तेमाल कर लोगे अच्छे से। बस यहाँ पर एडिशनल चेंज क्या करना चाहिए मैंने कि ए की वैल्यू डाल देनी चाहिए। ए का वैल्यू कितना है हमने यहाँ पे नोटिस किया वन बाय फोर के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे वन बाय फोर डाल दो। और नीचे वाला जो आपका यहाँ पर, अ, इक्वेशन है इसके अंदर हमने क्या ध्यान देना चाहिए कि ये x square is equal to minus four a y के कंपेरेबल है। It is not exactly x square is equal to minus four a y. अगर exactly x square is equal to minus four a y होता तो हम यहां पर क्या करते, बस इतना सा ही चेंज करते कि प्लस की जगह माइनस वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर लेते, सॉरी माइनस की जगह प्लस वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर लेते। साइन उल्टा होता है, यहाँ पे माइनस होता है यहाँ पे प्लस आएगा। तो आपका यहाँ पर जो आंसर बनता है वो क्या बनता, एम एक्स प्लस दिस, ये आपका आंसर बनता अगर ये एग्जैक्टली स्टैंडर्ड फॉर्मूला, स्टैंडर्ड आपका parabola होता तो। लेकिन स्टैंडर्ड के कंपेरेबल है, यहां पर ये x नहीं है, ये x माइनस टू है। तो हम जब अपनी इक्वेशन लिखेंगे तो वहां पर भी शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन का यहां पर जो है झलक आपको नजर आएगा। Y की जगह तो y आया, लेकिन अब यहाँ पे फॉर्मूले में x की जगह आपको x माइनस टू नजर आएगा, ठीक है। हम यहाँ पे शिफ्टिंग का आइडिया इस्तेमाल करने के बाद अपना फॉर्मूला अप्लाई कर रहे होंगे, ठीक है। तो पहले शिफ्टिंग करो, फिर फॉर्मूला अप्लाई करो, इक्वेशन जनरेट हो गई तो वापस यहाँ पे अपने पुराने वाले कोऑर्डिनेट्स रिप्लेस कर दो। जब आप ये सारे काम करोगे तो आपको यहाँ पे y is equal to m के साथ में x माइनस टू मल्टीप्लिकेशन में नजर आना चाहिए। And then what about the next term, तो यहाँ पे प्लस ए एम स्क्वायर हमारे पास में होता है, ठीक है, बस माइनस की जगह आपको यहाँ पे प्लस कर देना होता है, ठीक है, plus a m square basically we are looking for. तो प्लस ए एम स्क्वायर अगर आप यहाँ पे करते हो तो आपको क्या मिलेगा, plus a which is one by four and then m square. तो अभी यहाँ पे सॉल्व करो इसको। अब यहाँ पे कंपेयर करते समय भी यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना कि इसको ब्रैकेट को आपको ओपन करना पड़ेगा। तो ये आपका हो जाएगा y is equal to m x minus two m plus m square upon four. So यहाँ पे आपका y equal to m x और y equal to m x तो मैच हो गया, मतलब अब बचा हुआ जो कांस्टेंट है वो आपस में मैच होना चाहिए। बचा हुआ जो कांस्टेंट है उसको आपको यहाँ पे मैच करवाना है, तो आपको minus one by four m square. On comparing what we get is minus one by four m square should be equal to, ऊपर वाला कांस्टेंट और नीचे वाले कांस्टेंट आपके बराबर होना चाहिए, मतलब एम एक्स के बाद में जो जो लिखा है सब यहाँ पे उठा लो, minus two m plus m square upon four, ठीक है। सो टू एम इस तरफ लेके आते हैं, एम स्क्वायर बाय फोर उस साइड भेजते हैं, तो two m is equal to m square upon two हो जाएगा। मतलब एम के यहाँ पर आप दो वैल्यूज एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। एम का वैल्यू यहाँ पर आपने एक तो जीरो एक्सपेक्ट करना चाहिए और दूसरा एम का वैल्यू आपने यहाँ पे, अ, फोर एक्सपेक्ट करना चाहिए। एक बार कैलकुलेशन चेक कर लें सर बच्चे, यहाँ एम के दो वैल्यूज हैं आपके जीरो एंड फोर। तो बढ़िया है, आपको अगर यहाँ पे एम के वैल्यूज पता चल गए तो इक्वेशंस तो आपको पहले से ही पता थी, है ना। सिंपल वाली कौन सी इक्वेशन, ये वाली सिंपल लग रही है, यहाँ पे डाल दो। पहले वाली जो इक्वेशन है इसके अंदर आप एम की वैल्यू जीरो डालोगे तो क्या बनेगा, y is equal to zero, right. यहां से आपका इसमें आएगा y is equal to zero, tangent का इक्वेशन। और अगर आप, अ, उसी इक्वेशन में y की वैल्यू, m की वैल्यू फोर डाल दोगे तो कितना हो जाएगा, y is equal to four x, और ये सिक्सटीन बाई फोर करके कितना हो जाएगा, फिर से फोर हो जाएगा, ठीक है। तो आई गेस, अ, आगे आपका आंसर यहाँ पर ए आंसर भी आपको यहाँ पे फर्दर मैच कर रहा है, y is equal to four times of x minus one. तो ऐसे दो आंसर्स आपके उसमें यहाँ पे निकले हैं, A and B are the correct answers of this IIT JEE question. Clear? कहां कहां पे हमने चेंजेस करके इस्तेमाल किया दिख गया सारे बच्चों को, ठीक है। आपको यहाँ पर, अ, इक्वेशन, क्योंकि मैंने तो यही वाली याद करने के लिए बोली है, तो इसकी इक्वेशन लिखने में पहली बात तो आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे माइनस होता है, यहाँ पे प्लस आएगा फॉर्मूले के अंदर। और आपको एक और चीज यहाँ पे ध्यान रखनी थी कि क्योंकि इसने थोड़ा सा वर्टेक्स जो है वो शिफ्ट कर दिया है, तो हम यहाँ पे, अ, शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन का आइडिया इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर ये y भी कुछ और होता है ना, अगर यहाँ पे y प्लस टू होता लेटेस्ट, तो मुझे यहाँ पर भी y प्लस टू लेना पड़ता, ठीक है। सो रिमेंबर दिस, अ, इसका डिस्कशन हमने लास्ट क्लास में भी किया था। आप यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे अगर अपने लेक्चर्स को रिवाइज करते रहोगे तो ऐसी छोटी-छोटी बातें आप नहीं भूलोगे। प्रॉब्लम क्या होता है कि बच्चे जब भी ये कहते हैं कि सर हमने क्लास में तो जब क्वेश्चंस किए थे तो हमसे बन रहे थे, लेकिन, अ, वैसे हम जब घर पे करते हैं खुद से तो नहीं बनते। तो पॉइंट इज दिस कि आप यहाँ पे छोटी सी चीज मिस कर जाओगे, फिर आप यहाँ पे कंपेयर करते समय गड़बड़ करोगे, है ना। आपको यहाँ पे लगेगा कि ये कंपेयर करके आपका केवल जीरो आंसर आ रहा है, केवल जीरो आंसर क्योंकि इसके अंदर नहीं आएगा, इसके अंदर ये माइनस टू एम भी क्योंकि पिक्चर में आना चाहिए, ठीक है।
All right, so I guess यहाँ पर आपके साथ में अभी जो मैंने डिस्कशंस किए हैं those were sufficient to help you understand कि आपको यहाँ पे बैठकर रात रात भर बैठ के वो सारे के सारे टेबल्स याद नहीं करने हैं जो आपकी बुक्स में गिवन होती हैं। वो आपके अब notes में भी हैं लेकिन याद नहीं करनी है। क्या याद करना है मैंने आपको बता दिया। So now let us move on to our more important discussion of the day, which is, uh, properties which are related to tangents. वैसे यहाँ पे प्रॉपर्टीज का डिस्कशन आपको अगर देखना है तो कई सारी बुक्स में वैसे इसी तरह से दिया होता है, जहाँ पे टेंजेंट पढ़ाया वहाँ पे टेंजेंट की प्रॉपर्टी आ गई, जब नॉर्मल पढ़ाएँगे तो नॉर्मल की प्रॉपर्टी आ जाएगी। बट कुछ रेफरेंस बुक्स में आपको प्रॉपर्टीज एकदम एंड में दी हुई मिलती है and which makes it very tedious to learn, क्योंकि एकदम से बहुत सारी प्रॉपर्टीज देख के ना मजा नहीं आता उतना। ज्यादा अच्छा है कि थोड़ी प्रॉपर्टीज आज के लेक्चर में कर लेते हैं, थोड़ी प्रॉपर्टीज कल के लेक्चर में कर लेंगे, है ना। ऐसे थोड़ी थोड़ी प्रॉपर्टीज करते हैं तो हमें रिलेटेड प्रॉपर्टीज याद रहती है कि अच्छा ये टेंजेंट की तीन चार प्रॉपर्टीज हमने करी थी, नॉर्मल की भी तीन चार प्रॉपर्टीज हमने करी है, ठीक है। So I I have also design the lectures in that way कि आप यहाँ पे आज के लेक्चर में जो प्रॉपर्टीज पढ़ोगे वो आज ही आप याद कर लोगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एकदम से बर्डन फील नहीं होगा towards the end of the lecture की और इतनी सारी प्रॉपर्टीज याद करनी। तो यहाँ पर देखो आपको बेसिकली parabola चैप्टर में थ्योरी थोड़ी सी ज्यादा फील क्यों होती है, क्योंकि एक तो आपको इक्वेशंस के साथ में डील करना पड़ता है जो तो एनीवेज करना ही पड़ेगा। Equation of tangent, equation of normal, equation of chord of contact, equation of director circle, बहुत सारी चीजें आने वाली है अभी आगे चल के, ठीक है। तो इक्वेशन के साथ में डील करना पड़ता है। दूसरा आपको यहाँ पे डील करना पड़ता है इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स के साथ में, जैसे फोकल कॉर्ड की लेंथ का formula four A cos x square alpha है, फिर a into t plus one by two का होल स्क्वायर भी है। Point of intersection of tangents जो है टी वन टी टू के फॉर्मेट में a t one t two comma a t one plus t two भी है। तो इस टाइप के कुछ रिजल्ट्स है जो आपको याद करने पड़ते हैं। And then there are properties also, जैसे हम यहाँ पे अभी डिस्कशन स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग कैटेगरीज के आपको यहाँ पर जो है चीजें याद करनी पड़ती हैं parabola चैप्टर के अंदर। इलिप्स और हाइपरबोला में जाके एकदम से कम हो जाएंगी, सो डोंट वरी। Parabola का यहाँ पर जो है विड्थ थोड़ा ज्यादा फील डेफिनेटली होता है because of important results and properties of parabola. पहली प्रॉपर्टी देखो यहाँ पर क्या डिस्कस करना चाह रहे हैं हम। अच्छा, एक चीज और यहाँ पे आपने दिमाग में रखना चाहिए कि ये जो प्रॉपर्टीज हम डिस्कस करने वाले हैं, ये जो प्रॉपर्टीज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, ये प्रॉपर्टीज parabola की प्रॉपर्टीज है, जो टेंजेंट से रिलेटेड प्रॉपर्टीज है वो सारी parabola की प्रॉपर्टीज है। यहां पर as such y square is equal to four x होना जरूरी नहीं है, ये प्रॉपर्टीज किसी भी parabola के लिए एप्लीकेबल है, बट क्योंकि यहां पे फिगर कुछ तो एक बनाना था तो कंफर्टेबली समझ में कौन सा फिगर आता है हमें, y square equal to four x हमें समझ में ज्यादा अच्छे तरीके से आता है, इसलिए हम यहाँ पे पूरे डिस्कशंस इस parabola के साथ में करने वाले हैं। लेकिन एग्जाम में अगर कभी भी या फिर क्वेश्चंस में आपको कभी भी अगर यहाँ पे इन प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करना पड़े किसी दूसरे parabola के ऊपर तो कर देना, क्योंकि यहाँ पर देखो प्रॉपर्टीज के अंदर कहीं पर भी ये नहीं लिखा कि ये y square equal to four x की प्रॉपर्टी, ये parabola की प्रॉपर्टी। क्या है पहली प्रॉपर्टी हमारी? The portion of a tangent to the parabola, tangent to the parabola, है ना, the portion of tangent to the parabola cut off between the directrix and the curve subtend a right angle at the focus. ठीक है, तो अब ये बेसिकली क्या बोलना चाह रहा है, पोर्शन ढूंढना चाह रहा है। किसका पोर्शन ढूंढना चाह रहा है? टेंजेंट का पोर्शन। किस पे बना है? Parabola के ऊपर बना है। अच्छा ठीक है, parabola के ऊपर बनी हुई टेंजेंट का एक पोर्शन ढूंढना चाह रहा है। कौन सा portion? Which is cut off between the directrix. Directrix मतलब ये वाला पॉइंट है ना, मान लेते हैं कि ये डॉटेड लाइन फिगर में हमारी डायरेक्ट्रिक्स रिप्रेजेंट हो रही है, ठीक है। सो एंड द कर्व, तो कर्व कहाँ पर है? कर्व तो यहीं पर आके खत्म हो गया। तो मतलब यहाँ पर जहाँ पे जिस पॉइंट पे आपने टेंजेंट बनाई है और ये टेंजेंट आगे जाके डायरेक्ट्रिक्स को जहाँ कट कर रही है, मतलब हमारे फिगर में पी से लेके आर तक का डिस्टेंस, इसका डिस्कशन चल रहा है। It subtends a right angle at the focus. अब सबटेंड कैसे करते हैं एंगल? आपने यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री में बचपन में हाइट्स एंड डिस्टेंसेस के क्वेश्चंस किए होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर इस तरह के स्टेटमेंट होते थे आपके कि, अ, on a tall tower there is a flag post, है ना, and this flag post subtends an angle of this much at the eye of the observer. तो सबटेंड्स का मतलब क्लियर है, subtends an angle. Subtends an angle का मतलब क्या है? अगर सबटेंड्स एन एंगल वाला वैल्यू आपको अगर निकालना होता है तो आप क्या करते हो, आप बेसिकली उस फिगर के एंड पॉइंट्स को ऑब्जर्वर से कनेक्ट करते हो। आप उसके फिगर के एंड पॉइंट्स को फ्लैग के टॉप और लोअर बॉटम, अ, पोर्शन को किससे कनेक्ट करते हो, ऑब्जर्वर से कनेक्ट करते हो। तो ये जो एंगल क्रिएट होता है इसको कहते हैं एंगल सबटेंडेड, इसको कहते हैं एंगल सबटेंडेड, ठीक है। तो वैसे यहाँ पर ये क्या कहना चाह रहा है कि ये जो पोर्शन है पी आर, ये सबटेंड करता है फोकस पे 90 डिग्री। तो आपको यहाँ पे एंगल सबटेंड निकालने के लिए क्या करना है, फोकस से इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है। तो प्रॉपर्टी हमें ये कहती है कि यहाँ पे P R will subtend 90 degree at the focus, ठीक है। तो प्रॉपर्टी तो सिंपल है, प्रॉपर्टी में क्या है देख ली हमने, याद कर ली तो आगे बढ़ सकते हैं। बट स्टिल आई फील कि एक बार थोड़ा सा डिस्कशन इसके ऊपर हो जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। मतलब एक तरीके से हम यहाँ पे क्या डिस्कस करना चाह रहे हैं कि यार ठीक है, देखो स्टेटमेंट लिखा हुआ है, सही होगा, है ना। वैसे तो हमारा दिल कर रहा है कि हम बोलते हैं कि सही होगा, आगे बढ़ते हैं, है ना। लेकिन एक बार डिस्कशन भी हो जाएगा तो थोड़ा बेटर लगेगा आपको यहाँ पे। एंड डिस्कशन जितने ज्यादा रुक के हम करते हैं उतनी ही ज्यादा अच्छे से हमें चीजें याद भी रहती हैं, ठीक है। एकदम से अगर मैं अगला पेज बता दूँगा तो शायद आप भूल जाओगे कि डिस्कस क्या किया था पीछे। सही में क्या डिस्कस किया था कि अगर मैं रैंडमली कोई भी एक टेंजेंट बनाऊँ किसी भी एक रैंडम parabola के ऊपर और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से डायरेक्ट्रिक्स तक का जो मेरा एक लेंथ क्रिएट हुआ है, उस लेंथ को अगर मैं फोकस से ज्वाइन करूँ तो मुझे दिखाई देगा कि फोकस के ऊपर 90 डिग्री एंगल बन रहा है, है ना। ये बेसिकली हमारी डिस्कशन के अंडर टास्क है। तो अगर मैं इस टास्क को बेसिकली चेक करना चाहता हूँ कि यार ये प्रॉपर्टी हमारी सही है कि नहीं, तो क्या करेंगे, 90 डिग्री के चेक करने का एक तरीका बढ़िया हमारे पास में होता है। स्लोप्स का प्रोडक्ट माइनस वन अगर प्रूव कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो अगर मैं इसका प्रूफ बेसिकली डिस्कस करना चाह रहा हूं, मतलब मैं यहाँ पे अलग अलग स्लोप्स निकालने में इंटरेस्टेड रहूंगा। स्लोप निकालने के लिए मैं यहाँ पे y two minus y one upon x two minus x one वाला बेसिक फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा। उसके लिए मुझे पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स चाहिए होंगे। तो मुझे यहाँ पे इसका मतलब कोऑर्डिनेट से अगर स्टार्ट ही करना है तो मैं यहाँ पे पॉइंट पी को सबसे पहले eighty square comma two eighty मान लेता हूं। क्या मान लिया मैंने? Eighty square comma two eighty. और फोकस तो मानने की जरूरत ही नहीं है, फोकस तो हम यहाँ पर जो है ए कॉमा जीरो मान के ही पूरा फिगर विगर ड्रॉ किए, ठीक है। तो ये ए कॉमा जीरो है वो eighty square comma two eighty है। The only task remaining is r. अगर मैं आर निकालूंगा तो फिर मैं यहाँ पे एम वन और एम टू को मल्टीप्लाई करके चेक कर लूंगा कि यहाँ पर आपका वैल्यू माइनस वन के बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा। आर निकालने के लिए मुझे यहाँ पे अपनी इक्वेशन लिखनी पड़ेगी, equation of tangent, equation of tangent जिसका नाम है पी आर। अगर आप पी आर टेंजेंट की इक्वेशन लिखना चाहते हो तो आप यहाँ पे डायरेक्टली क्या लिख सकते हो, टी पैरामीटर के ऊपर टेंजेंट की equation T y is equal to x plus A T square, याद है, T y is equal to x plus A T square. और अगर आपकी अब इक्वेशन आ चुकी है और आर क्या है, डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर लाई करने वाला इंटरसेक्शन पॉइंट है। सो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होती है, x की value equal to minus A. अगर आप x equal to minus A के साथ में इसको सॉल्व कर लो तो आपके इसमें जो निकल कर आएगा, आपके इसमें यहाँ पे निकल कर आएगा वो आर का ही तो कोऑर्डिनेट होगा ना। तो आप डालो इसके अंदर x की वैल्यू माइनस ए। अगर आप x की वैल्यू माइनस ए इसके अंदर डालोगे तो आपको यहाँ पर y का वैल्यू कितना मिल रहा है, t y is equal to minus A plus A T square, मतलब y का वैल्यू यहां से आपका निकल रहा है A T square minus A upon T. ये आपका y का वैल्यू निकला है। अजीब है थोड़ा सा दिखने में, लेकिन अब क्या करें, हमें अपना लेकिन r का वैल्यू मिल चुका। R का जो वैल्यू है उसके अंदर x का वैल्यू माइनस ए है और y का वैल्यू वो है। So let us try to find the slopes now, है ना। पहले सिंपल वाला स्लोप फाइंड आउट कर लेते हैं, which is for PS. एक बार सारे पॉइंट्स यहाँ पे लिख लेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। आपका P का वैल्यू कितना है, eighty square comma two eighty. आपका S का वैल्यू कितना है, a कॉमा जीरो, और आपका R का वैल्यू अभी हमने क्या निकाला है, minus A comma minus A comma this value eighty square minus A upon T, ठीक है। So let us try to find first slope of PS. Slope of PS कितना आ जाएगा, स्लोप ऑफ PS आएगा आपके यहाँ पे y two minus y one, मतलब zero minus two eighty upon x two minus x one, मतलब a minus A T square. What can be done, हम यहाँ पे पहली बात तो ऊपर और नीचे से माइनस ए कैंसिल करवा सकते हैं, है ना। माइनस अगर मैं कैंसिल करवा रहा हूं तो ये आगे पीछे हो जाएंगे तो टी स्क्वायर माइनस वन बनेगा, और ए भी आपका कैंसिल हो जाएगा तो ये बेसिकली आपका two T upon T square minus one बन रहा है।
टू टी अपॉन, है ना, ए मैंने कैंसिल किया, फिर माइनस साइन भी ऊपर नीचे मैंने एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसा आप सोचो। Two t upon t square minus one is what I am getting right now. अच्छा, अगर किस्मत ने साथ दिया तो अगला वाला जो हमारा स्लोप निकलेगा, कौन सा स्लोप निकालना चाहिए मैंने, आर एस, तो वो इसी का है ना रेसिप्रोकल विथ नेगेटिव साइन आ जाना चाहिए, रेसिप्रोकल विथ नेगेटिव साइन आ जाना चाहिए ताकि मल्टीप्लाई करके माइनस वन आ जाए। तो चेक करके देखते हैं यहाँ पर हम सब कुछ सही कर रहे हैं। तो y two minus y one कितना हो जाएगा ये, अ, a t square minus a upon t minus two a t, ठीक है, ऐसे कुछ अभी हमारे पास में यहाँ पे बन रहा है। और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा हमारे पास में यहाँ पे दिस माइनस दैट, तो ये बन रहा है हमारे पास में minus a and minus a t square. Okay, थोड़ा मतलब कम ही लग रहा है उम्मीद, लेकिन तब भी नहीं हारेंगे, देखते हैं यहाँ पे करके कुछ तो हो जाना चाहिए। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये a t square minus a and minus two a t square, और नीचे आएगा आपका ये जो टी है एलसीएम में ये आएगा, और यहाँ पर आपको minus a minus a t square तो देखो मिल ही रहा है। अगर आप इन दोनों को क्लब करोगे तो आपको कितना मिलेगा, अगर इन दोनों को आप यहाँ पे क्लब करते हो तो आपको मिलता है minus a and minus a t square. Oh my god, ये तो कुछ और ही आ गया। Oh my god, did I make some mistake? मैंने यहाँ पे जो जनरेट किया है आर का कोऑर्डिनेट, इसको मैंने एक बार चेक कर लेना चाहिए। फिर ऐसा, ऐसा अगर कर रहा हूँ मैं तो this minus that and this minus that अगर मैं कर रहा हूँ तो मेरे पास में, अ, ये आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा माइनस ए टी स्क्वायर। तो ये तो ब्रैकेट ही कैंसिल हो गया, मेरे पास में यहाँ पे वन बाई टी आ रहा है। ओ माई गॉड, कुछ तो गड़बड़ हो गया, एक बार चेक करना पड़ेगा। Let us go back, let us go back and let us see कि यहाँ पर, अ, कौन सा वाला कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करने में कुछ ऊंच नीच हुई है। ठीक है, अ, मैंने यहाँ पर पहले तो, अ, t y is equal to x plus a t square डाला, फिर उसके बाद में, अ, आपको यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स के साथ में इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना था, तो मैंने यहाँ पर एक्स की वैल्यू माइनस ए यूज करके अपना वाई का वैल्यू निकाल के रखा हुआ है, a t square minus a upon t, a t square minus a upon t. ठीक है, अ, okay, I should be taking slope of that. हाँ, ये बात आपने सही बोली यार। अगर मैं यहाँ पे ये चेक करूँ कोऑर्डिनेट तो क्योंकि यहाँ पर मुझे सही लग रहे हैं, मैंने यहाँ पे जो निकालना चाहिए वो मैंने लिखा सही है शायद, लेकिन कैलकुलेट गड़बड़ किया है। मैंने यहाँ पे कैलकुलेट करते समय पी आर का स्लोप दिख दिया है, जबकि मुझे आर एस का स्लोप लिखना चाहिए था। चलो बच गए, नहीं तो प्रॉपर्टी रॉन्ग प्रूव कर देते आज हम। <laughs> ऐसा तो हो ही नहीं सकता, सालों से चलती हुई प्रॉपर्टी आज तो गलत नहीं हो सकती एकदम से, हम ही गलत होंगे फिर। ओके, तो हमें अपनी गलती पता चल गई। क्या गलती पता चली कि यहाँ पर मैंने लिखा तो है कि मुझे यहाँ पर आर एस का स्लोप निकालना है, लेकिन यहाँ पर वैल्यूज यूज करते समय आई गेस मैंने इनका कॉम्बिनेशन लिख दिया था। ओके, तो वापस करते हैं यहाँ पर इसको सॉल्व, क्या दिक्कत है। मैं यहाँ पे आर एस को अब लेना चाहता हूँ, ठीक है। आर एस को अगर मैं यहाँ पे लूँगा तो मुझे यहाँ पर क्या मिलेगा, मुझे यहाँ पे y two minus y one मतलब A T square minus A upon T minus zero मिलेगा। एंड नीचे मेरे पास में कितना आएगा, दिस माइनस दैट, मतलब मेरे पास में माइनस ए माइनस ए आएगा, ठीक है। हाँ, अब थोड़ी सी किस्मत हमारी बेटर लग रही है क्योंकि वो देख के लग रहा था मुझे कि कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। अ, अगर मैं यहाँ पे अब ए कॉमन निकालता हूँ तो मुझे टी स्क्वायर माइनस वन दिख रहा है ऊपर, नीचे मेरे पास में टी आएगा और फर्दर मेरे पास में माइनस टू ए भी आना चाहिए। तो आप ऊपर नीचे से ए कैंसिल कर सकते हो और आपको यहाँ पर फाइनली मिला कितना है, T square minus one upon minus two T. और प्रॉपर्टी अब यहाँ पे बिल्कुल सही लग रही है क्योंकि अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे माइनस वन भी नजर आ रहा है, आपको यहाँ पर माइनस वन भी नजर डेफिनेटली आ रहा है। मतलब ये रिजल्ट हमने प्रूव कर दिया कि हाँ, अगर आप पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से डायरेक्ट्रिक्स तक ट्रैवल करके एक सेगमेंट क्रिएट करते हो on any tangent to any parabola, then that particular segment subtends 90 degree at the focus. ठीक है, तो पहला रिजल्ट याद हो गया। अब तो मेरे ख्याल से कोई नहीं बोलेगा, जब भी डिस्कशन में ऐसा कुछ ऊंच नीच हो जाती है ना तो और ज्यादा याद रहता है, है ना। तो आप लोगों को मेरे ख्याल से और ज्यादा याद रहेगा कि हाँ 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 नहीं इसके अंदर तो ये रिजल्ट आया था, है ना, गलती करके आया था। चलो सो आगे बढ़ते हैं अपनी दूसरी प्रॉपर्टी की तरफ। अब ये और भी ज्यादा अमेजिंग रिजल्ट है, इसके अंदर 1 2 3 4 पता नहीं बहुत सारे हमें डिस्कशंस करने पड़ेंगे to actually cover this entire statement जो यहाँ पे इतने अच्छे तरीके से लिखा हुआ है। क्या लिखा है यहाँ पे, the tangents at the extremities of the focal chord. तो P and Q are the extremities of the focal chord. Okay, बढ़िया बात है। तो यहाँ पे इसको बीच में एच भी हमने मार्क कर देना चाहिए। The tangents at the extremities of the focal chord intersect at right angles on the directrix and hence a circle on any focal chord as diameter touches the directrix. काफी कुछ है यहाँ पे डिस्कस करने के लिए। देखो यहाँ पर क्या-क्या इंटरेस्टिंग फिगर बन रहा है, क्योंकि अगर इतने सारी चीजें अगर स्पेसिफिक हैं तो क्वेश्चन में लगते ही आपका क्वेश्चन एकदम से सॉल्व होने के चांसेस बनेंगे। ठीक है, तो इस बार प्रॉपर्टी को जरा ध्यान से पकड़ लो। फोकल कॉर्ड के एंड पॉइंट्स हैं, तो पहली बात तो मैं यहाँ पर ये देखना चाह रहा हूँ कि अगर, अ, मेरे पास, अ, ये जो पर्टिकुलर पॉइंट P है, अगर मैं इसको T1 से रिप्रेजेंट कर पा रहा हूँ और Q को अगर मैं T2 से रिप्रेजेंट कर पा रहा हूँ, then for end points of focal chord, last class में हमने क्या पढ़ा था, लास्ट टू लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था, T1 T2 should be equal to minus one. ठीक है, T1 T2 is equal to minus one क्यों है, since PQ is focal chord, since PQ is focal chord, तो ये तो आप इस क्वेश्चन में मान के चलो कि ये तो आप इस्तेमाल कर ही सकते हो। T1 T2 has to be equal to minus 1. The property starts with that statement. The tangents at the extremities of the focal chord are being drawn and then something is done.
तो अगर आप यहाँ पे टेंजेंट्स बनाते हो तो ये कह रहा है कि यहाँ पर ये जो टेंजेंट्स इंटरसेक्ट होंगी वो पहली बात तो 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट होंगी, और कहाँ पे इंटरसेक्ट होंगी तो डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर इंटरसेक्ट होंगी। तो इसके अंदर एक और रिजल्ट हम आज का ही इस्तेमाल कर लेते हैं, है ना। हमें यहाँ पे point of intersection of tangents का भी आज ही पता चला है। ए एम जी एम वाला जो रिजल्ट है ना, सॉरी जी एम ए एम वाला जो रिजल्ट है वो हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस करना चाह रहे हैं। Point of intersection, point of intersection of tangents, इसका जो हमारा फॉर्मूला है उसमें आर की वैल्यू हमने कैसे लिखी थी याद है आपको, कि अगर आप T1 और T2 पे टेंजेंट्स बना के उनका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना चाहते हो जिसके कोऑर्डिनेट आर के बराबर हैं, देन वो कैसे आता है, A T one T two comma A bracket के अंदर T one plus T two. ये भी आएगा इतना सिंपल रिजल्ट है कि आपको याद हो गया होगा अभी तक। So in this question since we are drawing tangents at the end points of focal chord, तो T1 T2 कहीं पर भी अगर आपको नजर आएगा तो आप उसकी जगह माइनस वन रिप्लेस कर सकते हो, ऐसा हमने डिस्कशन में ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो कर देते हैं। अगर आप ये काम करते हो तो आपको यहां पर क्या मिलता है, अगर T1 T2 की जगह आप माइनस वन रिप्लेस करते हो तो ये क्या हो जाएगा, minus A comma A times of T one plus T two. अब इसको मैं चेंज नहीं करना चाह रहा हूं, इसको अलग से चेंज करने से कुछ खास मुझे मिलेगा नहीं, क्योंकि जो मुझे यहां पे चाहिए था वो मिल चुका है। सोचो यहां पर हम क्या प्रूव कर चुके हैं, हम ये प्रूव कर चुके हैं कि अगर आप फोकल कॉर्ड के एंड पॉइंट्स के ऊपर टेंजेंट्स बनाते हो तो उसका जो इंटरसेक्शन पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट आता है, इंटरसेक्शन पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट आता है it is always minus A. Intersection point R का x coordinate is always equal to minus A, implies आपका जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर ही लाई करेगा। क्यों? क्योंकि इसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन ही x equal to minus A है, इसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन ही तो x equal to minus A है। तो ये तो बहुत ही बढ़िया चीज है, हमने आधा रिजल्ट अपना प्रूव कर लिया, ये वन फोर्थ रिजल्ट हमने प्रूव कर दिया, ऐसा बोलना चाहिए। डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर आपका इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, ये वाला पोर्शन हमारा अभी प्रूव हो गया, ठीक है। Implies R lies on directrix, R lies on directrix which is x equal to minus A, ठीक है। और क्या हम यहां पे डिस्कस करना चाह रहे हैं कि आपका जो यहां पे इंटरसेक्शन क्रिएट हुआ है आर पे, वो एक्चुअली 90 डिग्री सबटेंड कर रहा है। आपको यहां पे आर के ऊपर जो एंगल क्रिएट हो रहा है दैट इज 90 डिग्री। अब ये तो कहां से प्रूव करेंगे, फिर से इसको प्रूव करने के लिए कहीं ना कहीं हमें m one m two is equal to minus one generate करके दिखाना पड़ेगा, तभी इस चीज को हम हो बोल पाएंगे कि हाँ प्रूव हो गया ये। तो ऐसा सोचते हैं कि हमारा, अ, जो आर पी, आर पी जो हमने यहां पर टेंजेंट बना के रखी है उसका स्लोप लेटेस्ट से एम वन के बराबर है, और जो हमने आर क्यू टेंजेंट बना के रखी है उसका स्लोप एम टू के बराबर है, ठीक है। हम सेकंड लेवल पे अब डिस्कशन को ले जा रहे हैं। अगर एम वन एम टू जो है वो आपके स्लोप्स के वैल्यूज हैं, तो क्या आप ऑलरेडी जानते हो कि y square is equal to four x के लिए एम वन और टी वन किस तरीके से रिलेटेड होते हैं? रेसिप्रोकल होते हैं एक दूसरे के, m is equal to one by T होते हैं, ठीक है। तो हम यहां पर इस रिलेशन को आगे लिख सकते हैं, Now for, uh, y square is equal to four x, in fact मैं उसको हाईलाइट नहीं करना चाह रहा हूं, कहीं आपको ये ना लगे कि इस डिस्कशन को कंप्लीट करने के लिए ये कंडीशन जरूरी है कि y square is equal to four x होना चाहिए, है ना, इसलिए मैं उसको हाईलाइट नहीं करना चाह रहा, इसलिए उस चीज को दिखा भी नहीं रहा हूं। बट आपको पता है कि यहाँ पर जो रिजल्ट यूज कर रहा हूं मैं y square is equal to four x वाला ही रिजल्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे now what we want to do is we want to realise कि एम वन का जो रिजल्ट है वो तो वन बाई टी वन के बराबर होगा। एम और टी यहाँ पे रेसिप्रोकल के फॉर्मेट में कनेक्टेड होते हैं, और आपका जो एम टू है इसी वजह से वन बाई टी टू होगा। लेकिन अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, M one M two is equal to one upon T one T two हो जाएगा। लेकिन टी वन टी टू का वैल्यू कितना है, टी वन टी टू का वैल्यू आपका यहाँ पे माइनस वन के बराबर है ना, इसलिए ये भी ट्रू है कि आपका एम वन एम टू भी माइनस वन के ही बराबर होना चाहिए। क्लियर हो गया? एक स्टेप और कर देता हूं, यहाँ पे वन अपॉन माइनस वन लिख देते हैं, ठीक है, मतलब नीचे वाला वैल्यू आपका माइनस वन आया है, ये आपको पता चलेगा, ठीक है। तो इस वजह से आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि आपको एम वन एम टू अगर माइनस वन मिल रहा है, मतलब, अ, जो टेंजेंट्स है वो यहाँ पे 90 डिग्री पे ही इंटरसेक्ट कर रही है, इसका मतलब। सो कहाँ तक आ गए हम, देखो यहाँ पर अंडरलाइन करते हैं क्या क्या हमने प्रूव कर लिया। Tangents at the extremities of the focal chord intersect at right angles, ये हमने प्रूव कर दिया। ऑन द डायरेक्ट्रिक्स, ये भी हमने प्रूव कर दिया। अब यहाँ पर ये बोल रहा है and hence a circle on any focal chord as diameter. इस फोकल कॉर्ड को डायमीटर मान के अगर आप एक सर्कल बनाओगे तो क्या होगा, ऐसा ये बता रहा है हमें, एक नई चीज बताने की कोशिश कर रहा है। क्या बता रहा है, hence a circle on any focal chord as diameter touches the directrix, touches the directrix. ये थोड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बता रहा है। It does not pass through directrix, it actually touch the directrix. हम यहाँ पर फिगर और अच्छा होना चाहिए था क्योंकि आपके पास में ये जो पर्टिकुलर पीक्यू है वो डायमीटर है, है ना। पीक्यू अगर आपका डायमीटर है तो वैसे यहाँ पे दिख नहीं रहा है कि ये डायमीटर है। आ, थोड़ा इसको दिखाने की कोशिश मैं जरूर कर सकता हूँ, लेकिन आप जब यहाँ पे अपने फिगर बना रहे होंगे तो इस बात का ध्यान रखना कि ये डायमीटर जैसे थोड़ा फील तो हो, ठीक है। ओके, अभी फील हो रहा है, अभी भी नहीं फील हो रहा है, इस तरफ का और थोड़ा बढ़ा देते हैं। ऑलराइट, वैसे तो यहाँ पे 90 डिग्री पे थोड़ा कम ही दिखाई दे रहा है, मतलब यहाँ पे फिगर में काफी कुछ इंप्रूवमेंट के चांसेस हैं वैसे, ठीक है। तो ऐसे कुछ यहाँ पे अभी हमने सर्कल बनाया हुआ है जिसके अंदर ये बोला गया है कि अगर आप पीक्यू को डायमीटर लेके अगर एक सर्कल बनाते हो तो वो आर पॉइंट पे डायरेक्ट्रिक्स को टच करते हुए पास होगा। तो यहाँ पर आपको देखो एक चीज तो प्रूव करते डेफिनेटली आ जाएगी कि आपका जो पीक्यू को डायमीटर मान के सर्कल बनना चाहिए वो आर से तो पास पक्के से होगा, क्योंकि angle in semi circle is 90 degree. तो अगर यहाँ पे ऑलरेडी आप प्रूव कर चुके हो कि 90 डिग्री है, then it is pretty obvious कि आपका ये जो डायमीटर मान के सर्कल बनेगा वो आर से तो पास हो ही जाएगा। But it is not just about talking about passing through R, It is saying, property saying कि आपको यहाँ पे ये डायरेक्ट्रिक्स टेंजेंट है, ये रियलाइज होना चाहिए। अब इसके लिए आप यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कशन इस डायरेक्शन में ले जा सकते हो। देखो ध्यान से, सिंपल ही रहेगा आपको, ऐसा कुछ खास मुश्किल नहीं है इसके अंदर। मैं जानना चाह रहा हूं कि आपका पीक्यू का सेंटर मिड पॉइंट कितना है, पीक्यू का मिड पॉइंट कितना है। अगर आप पी और क्यू का मिड पॉइंट निकालोगे तो आपको यहाँ पे कुछ तो अच्छी वैल्यू मिलेगी। आपका जो पी है वो A T one square comma two A T one है, आपका जो क्यू है वो A T two square comma two A T two है। तो अगर मैं यहाँ पे मिड पॉइंट निकालूंगा तो मेरे पास में जो वैल्यू निकल कर आनी चाहिए वो कितनी हो जाएगी, A T one square plus A T two square upon two comma two A T one plus two A T two divide by two. तो आपका टू टू कैंसिल होकर यहाँ पर बनेगा क्या, ये बन जाएगा आपके पास में A T one plus T two. ये समझे क्या हुआ, यहां पर इंपॉर्टेंट वाई वाली वैल्यू को नोटिस करना ही है। वाई वाली वैल्यू कितनी आई हमारे पास में, a times of T one plus T two, लेकिन a times of T one plus T two तो आर के भी वाई का वैल्यू है, तो आर के जो वाई का वैल्यू है और पीक्यू के मिड पॉइंट के जो वाई का वैल्यू है वो दोनों सेम है। ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि अगर आप यहां पे आर एम को कनेक्ट करोगे तो वो एक हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट होगी। आर एम को कनेक्ट करोगे तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन क्रिएट होनी चाहिए क्योंकि उन दोनों के वाई के वैल्यूज इक्वल हैं। यहां तक बात पकड़ में आई। लेकिन आपने अगर पीक्यू को डायमीटर मान के ही अगर अपना, अ, सर्कल ड्रॉ किया है तो पीक्यू का मिड पॉइंट तो एक्चुअली सर्कल का मिड पॉइंट हो जाएगा ना। पीक्यू का मिड पॉइंट तो सर्कल का मिड पॉइंट हो जाएगा। मतलब आपने अभी यहां पे सरकमफरेंस के ऊपर लाई करने वाले एक पॉइंट और सेंटर को ज्वाइन कर दिया। ये आपका सेंटर है और आर क्या है, इसी रेड सर्कल के ऊपर लाई करने वाला एक पॉइंट है। तो सरकमफरेंस वाले पॉइंट को अगर आप सेंटर से ज्वाइन कर देते हो तो what you get is a radius, and anything which is perpendicular to the radius should be a tangent. Can we see कि अगर ये आर एम आपका हॉरिजॉन्टल बना है, देन ये जो डॉटेड लाइन आपकी यहां पर नजर आ रही है which is representing your directrix should be perpendicular to R M, and R M is a radius. So radius के परपेंडिकुलर अगर आपको यहां पे डायरेक्ट्रिक्स नजर आ रहा है देन ये डायरेक्ट्रिक्स आपका टेंजेंट ही होगा। ठीक है, आपको यहां पर ये डिस्कशन एक बार फिर से सुनना चाहिए, अगर धीरे धीरे सुनते सुनते आपके दिमाग से बातें उड़ गई हैं तो ठीक है। हमने यहाँ पे y की वैल्यू को नोटिस किया कि r की वैल्यू और m के y की वैल्यू, y कोऑर्डिनेट की वैल्यू बिल्कुल सेम आ रही है। मतलब अगर मैं उनको ज्वाइन करूंगा तो मेरे पास में एक हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी। लेकिन फिर मैंने रियलाइज किया कि यार आपने यहाँ पर जो m इस्तेमाल किया है वो तो इस सर्कल का सेंटर ही है। मतलब आपने सरकमफरेंस वाले पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन किया, मतलब आपने एक रेडियस ड्रॉ किया है, और रेडियस के परपेंडिकुलर अगर आप एक लाइन ढूंढ पाते हो तो वो लाइन पक्के से क्या होनी चाहिए, टेंजेंट होनी चाहिए। रेडियस के perpendicular line at the point of contact is tangent. ठीक है, तो यहां से प्रूव होता है कि आपका जो डॉटेड लाइन यहाँ पे डायरेक्ट्रिक्स बना हुआ है वो इस सर्कल का टेंजेंट होगा।
जिसकी मैंने पहले बोला था इसको डिस्कशन करने में काफी कुछ जो है अंदर की बातें निकल कर आती हैं, ठीक है। तो आपने कहाँ से स्टार्ट किया, आपने पहले ये प्रूव किया कि हाँ आपका इंटरसेक्शन पॉइंट तो डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर ही आएगा, T one T two is equal to minus one हो रहा था, तो यहाँ पर आपका एक्स कोऑर्डिनेट तो फिक्स हो गया। फिर हमने ये देखा कि M one M two is equal to भी आपका माइनस वन आएगा because of reciprocal result. And then we saw कि आपका यहाँ पे जो सर्कल बनाएँगे वो भी आपका एग्जैक्टली डायरेक्ट्रिक्स को टच करके जाएगा एग्जैक्टली एट पॉइंट आर। तो this is your entire discussion of property 2। एक और करते हैं यहाँ पे discussion. Next discussion is about foot of perpendicular from focus, ठीक है। तो आपके इसमें फिर से कोई भी रैंडम parabola हो सकता था, अभी हमने लेकिन यहाँ पर जो ड्रॉ किया है it is our standard parabola. यहाँ पे अगर कुछ, अ, इक्वेशंस वगैरह के साथ में प्रूव करना होगा तो हम यहाँ पे उसका इस्तेमाल कर पाएँगे। That's why, uh, we are discussing using this standard figure, लेकिन ये एप्लीकेबल प्रॉपर्टीज सभी parabola के लिए, ठीक है। क्या बोल रहा है ये, foot of perpendicular from focus, foot of perpendicular from focus on any tangent, कोई सी भी टेंजेंट के ऊपर आप फुट ऑफ परपेंडिकुलर डालो, on any tangent at the vertex. ओ ऐसे कैसे, foot of perpendicular from, uh, focus on any tangent lie on, अच्छा lie on, lie on tangent at the vertex. अच्छा क्या बोलना चाह रहा है ये, फुट ऑफ परपेंडिकुलर मतलब Q from focus on any tangent, किसी भी टेंजेंट बनाओ फर्क नहीं पड़ रहा, always lies on tangent at vertex. Tangent at vertex यहां पर जो आपका टर्म है, है ना, ये बहुत बार आपको देखने के लिए मिलने वाला है। टेंजेंट एट वर्टेक्स नाम से समझ में आ रहा है, वैसे तो क्या है इसके अंदर समझाना है। एक टेंजेंट है जो वर्टेक्स पे टेंजेंट है, टेंजेंट एट वर्टेक्स, तो इसका वर्टेक्स क्या है, इसका वर्टेक्स जीरो जीरो है। तो आप अगर यहाँ पे अपने standard y square is equal to four x के ऊपर अगर जीरो जीरो पर टेंजेंट बनाओगे तो आपको क्या मिलेगी, वाई एक्सिस। तो in this figure y axis is our tangent at vertex. It might not be for some another parabola, आपका parabola कहीं अगर और है तो टेंजेंट एट वर्टेक्स आपका शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन वाई एक्सिस शिफ्ट होता नहीं, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं कि आपको हर बार वाई एक्सिस ही टेंजेंट एट वर्टेक्स मिले, लेकिन टेंजेंट एट वर्टेक्स नाम अपने आप में बहुत ही क्लियर है, तो किसी को कंफ्यूजन तो वैसे नहीं होना चाहिए। It is a tangent at vertex. तो foot of perpendicular from focus on any, uh, tangent, any tangent, any random tangent falls on tangent at the vertex. बढ़िया बात है। Also circle on any focal radii of a point P 80 square comma 280 as diameter touches the tangent at the vertex. तो यहां पर ये फिर से एक सर्कल वाली प्रॉपर्टी भी इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यहां पर पहला हाफ जो है पहले हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। Foot of perpendicular from focus on any tangent lie on the tangent at the vertex. तो ये ये बेसिकली डिस्कस करना तो बहुत ही आसान है। अगर आप यहां पर अपने पी पॉइंट को 80 स्क्वायर कॉमा 280 लेना चाहते हो, ठीक है, 80 स्क्वायर कॉमा 280, ठीक है, देन इन दैट केस आपका यहां पर जो इक्वेशन आएगा टेंजेंट का, equation of tangent at P, ये कितना हो जाएगा, equation of tangent at P हो जाएगा आपको यहाँ पे T Y is equal to X plus A T square. तो आपके यहाँ पर एक लाइन तो रेडी हो गई है, है ना। अगले पेज पे लिख लेते हैं आपकी जो लाइन है यहाँ पर क्या है, आपकी लाइन यहाँ पे जो रेडी हुई है इट इज दिस। अगर मैं सब कुछ राइट हैंड साइड में भेज रहा हूं तो x minus T Y and उसके साथ में आ रहा है मेरे पास में यहाँ पे plus A T square is equal to zero. और मेरे पास में फोकस तो पहले से ही है, फोकस कितना है मेरे पास में यहाँ पे ए कॉमा जीरो। तो मैं चाह रहा हूं कि मैं एक बार फुट ऑफ परपेंडिकुलर का कैलकुलेशन करूं। इसके पहले भी हमने यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर का कैलकुलेशन किया हुआ है। आज के सेशन में कोई तो क्वेश्चन था जिसके अंदर हमने फुट ऑफ परपेंडिकुलर फाइंड किया है। एक बार फिर से अप्लाई करते हैं उसी फॉर्मूले को। क्या फॉर्मूला है हमारे पास में, देखते हैं कि क्या आएगा। तो we are basically trying to get Q which is foot of perpendicular. Foot of perpendicular यहां पे निकालने की कोशिश कर रहे हैं, which is x minus x one upon a, a मतलब x का कोएफिशिएंट मतलब one, y minus y one upon b, b मतलब minus t is equal to minus of a x one plus b y one plus c, मतलब ये हो जाएगा आपका a plus a t square. और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा आपको इसमें a square plus b square मतलब वन प्लस टी स्क्वायर। तो आप यहां से जब a कॉमन निकालोगे तो आपको यहाँ पे one plus t square cancel होते हुए नजर आ रहा होगा, and this gives us minus a as the simplified expression. तो जब आप यहाँ पे फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करते हो आपको इतना ही इंपॉर्टेंट तरीके से कंपेयर करना है। अगर आप फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करते हो तो आपको यहाँ पर मिलता है x equal to zero. Second को कंपेयर करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा y is equal to eighty. But आपको यहाँ पे वैसे भी इंपॉर्टेंट क्या है, x की वैल्यू को ही स्टडी करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट निकल कर आया that is always zero comma eighty. Zero comma eighty is the foot of perpendicular from focus on any random tangent that we have drawn. तो यहां पे जब ये फिक्स हो गया कि आपका x कोऑर्डिनेट तो जीरो ही आएगा, तो आप ये रियलाइज कर पा रहे हो कि x की वैल्यू अगर हमेशा जीरो आ रही है मतलब y एक्सिस रिप्रेजेंट कर रहा है। ये पॉइंट आपका हमेशा y एक्सिस के ऊपर लाई करेगा, lies on y axis. But to be more precise, it lies on y axis for this situation, but in general it will always lie on tangent at the vertex. It will always lie on tangent at vertex. इस क्वेश्चन में आपकी जो टेंजेंट एट वर्टेक्स है वो y एक्सिस के बराबर है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि आपका पॉइंट y एक्सिस के ऊपर लाई करेगा। हर बार y एक्सिस के ऊपर लाई नहीं करेगा, लाई किसके ऊपर करेगा, टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर आपका यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर लाई करेगा। आगे बात समझ में सारे बच्चों को, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर ये जो दूसरा स्टेटमेंट है उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं। ये बोल रहा है कि अगर आप यहाँ पे पीएस फोकल रेडियाई की बात कर रहा है ना, क्योंकि ये फोकल रेडियाई किसको बोलते हैं, फोकल डिस्टेंस को ही फोकल रेडियाई बोलते हैं, है ना। तो ये पीएस जो है आपका ये फोकल रेडियाई है। अगर आप इसको डायमीटर मान के एक सर्कल बनाओ, अगर आप इसको डायमीटर मान के एक सर्कल बनाओ तो ये बोल रहा है कि आपका जो सर्कल बनेगा वो क्यू पॉइंट पे, वो क्यू पॉइंट पे टच करेगा टेंजेंट एट वर्टेक्स को, वो Q पॉइंट पे टच करेगा टेंजेंट एट वर्टेक्स को। यहां पर जो आपकी फील है वो एग्जैक्टली यही है ना जो यहां पर आ रही थी। एक परपेंडिकुलर लाइन है, आपने सर्कल बनाया है, है ना, और ये सर्कल इसको टच करेगा, ऐसा आपको प्रूव करके दिखाना था। तो ये जो आइडिया है आपका मिड पॉइंट निकालने वाला, वही यहां पर भी आप इस्तेमाल होते हुए देख सकते हो, ठीक है। फिर से एक बार कर रहे हैं, अगर पिछली बार किसी को दिक्कत आई थी तो आप समझने की कोशिश करना। अगर आप यहाँ पे पी एस का मिड पॉइंट निकालोगे, अगर आप पी एस का मिड पॉइंट निकालोगे तो पहली बात तो आएगा कितना, एस का वैल्यू ए कॉमा जीरो है, उसका value A T square comma two A T है। अगर आप इसका मिड पॉइंट निकालोगे तो आपको यहां पर क्या आता है, A plus A T square upon two comma A T, two A T plus zero upon two करोगे तो कितना आएगा, ए टी, ठीक है। अच्छा, तो इसका जो एम का वाई कोऑर्डिनेट है वो ए टी आया है, और क्यू का वाई कोऑर्डिनेट कितना है, इंटरेस्टिंगली क्यू का वाई कोऑर्डिनेट भी ए टी के ही बराबर है। मतलब ये जो मिड पॉइंट है और जो क्यू है, इनको अगर आप ज्वाइन करोगे तो इनके वाई की वैल्यू क्योंकि बराबर है, इसलिए ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगी। QM will be a horizontal line. But since I have taken midpoint of PQ and PQ is the diameter, therefore the midpoint is the center of the circle. मतलब मैंने अभी यहाँ पे ज्वाइन क्या किया है, सेंटर और सर्कमफरेंस के ऊपर लाई करने वाले एक पॉइंट को ज्वाइन किया है। मतलब मेरा रेडियस है, रेडियस मेरा हॉरिजॉन्टल है, मतलब इसके परपेंडिकुलर लाइन कौन सी वाली होगी, जो वर्टिकल होगी एट द पॉइंट क्यू। तो क्यू पॉइंट पे वर्टिकल लाइन कौन सी है आपकी, टेंजेंट एट वर्टेक्स ही तो है, ठीक है। तो यहां पर ये प्रूव क्या करना चाह रहा है कि टेंजेंट एट वर्टेक्स बेसिकली आपका टेंजेंट ऑफ दिस सर्कल हो गया। टेंजेंट अभी पहले किसकी है, इसके नाम में टेंजेंट क्यों आ रहा है, क्योंकि ये वर्टेक्स के ऊपर parabola को टेंजेंट है। लेकिन ये जो टेंजेंट एट वर्टेक्स है, this has also become tangent to this circle जिसका डायमीटर पीएस है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पे आपको 90 डिग्री नजर आ गया है, ठीक है। ये सभी डिस्कशंस अपने आप में इंटरेस्टिंग तो काफी हैं, लेकिन हो सकता है कि आपको यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स देखना पड़े ताकि आपके दिमाग में ये सारी बातें बैठें थोड़ी देर के लिए, ठीक है। Alright, so let's try this question. क्या बोला है इस केस में, if the focus if the focus of the parabola is 1 comma 2 and feet of perpendiculars on any two tangents to this parabola from focus are this and that. देखने में इतना रैंडम क्वेश्चन लगता है। Then find the vertex of the parabola. कैसे करेंगे इस चीज को, कैसे करेंगे, सोच के देखो। हम्म, हाँ जी, how did you know PQ passes through the diameter? PQ passes through the diameter, ये कैसे पता चला? PQ passes through the diameter, इस इस फिगर में बात कर रहे हो और पिछले वाली फिगर में बात कर रहे हो, PQ passes through diameter. यहां पे हमने PQ को डायमीटर मान के ही सर्कल बनाया, पी क्यू जो आपका फोकल कॉर्ड है उसको डायमीटर मान के ही सर्कल बनाया, उसके बाद के डिस्कशन से वो सब, ठीक है। तो हमें पता चला नहीं है, हमने वो मान के आगे का डिस्कशन किया, ठीक है। Hence a circle on any focal chord, PQ is the focal chord as diameter, ठीक है, टचेस द डायरेक्ट्रिक्स। और वैसे यहाँ पर हमने पीएस को डायमीटर मान के ही सर्कल बनाया, उसके बाद में हमने आगे का डिस्कशन किया है। Alright, so what is happening in this question? इस क्वेश्चन में आपको प्रॉपर्टी बहुत बेहतरीन तरीके से लगाने को मिलेगी। आपके पास में यहाँ पर जो सिचुएशन है वो कुछ इस तरीके से है कि आपने यहाँ पे कोई एक रैंडम parabola पकड़ा हुआ है। आई एम नॉट श्योर कि यहाँ पर, अ, वो कैसे ओरिएंटेड है, मुझे सोचना भी नहीं है, ठीक है। मैं तो यहाँ पे इन जनरल अपना फिगर बना रहा हूँ, ठीक है। ये एक्स एक्सिस नहीं है, ये वाई एक्सिस नहीं है, ये parabola का लेकिन एक्सिस है, ये parabola का एक्सिस है और parabola के एक्सिस के ऊपर ही कहीं ना कहीं फोकस लाई करता है, इसलिए मैं यहाँ पर अपना फोकस कहीं ड्रॉ कर पा रहा हूँ। तो ये मेरा फोकस हो गया, ठीक है। अच्छा, और फोकस, सॉरी, आपका जो एक्सिस ऑफ parabola होता है उसके परपेंडिकुलर लाइन जो हम ड्रॉ करते हैं उसी को हम टेंजेंट एट वर्टेक्स कहते हैं। तो ये पक्के से आपका टेंजेंट एट वर्टेक्स है, ये वाई एक्सिस नहीं है, ये टेंजेंट एट वर्टेक्स है ना। जहां पर भी इसका वर्टेक्स आएगा उस पे जो टेंजेंट बन रही है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। वी डोंट नो कि एग्जैक्टली कैसे वर्कआउट हो रहा है, मतलब ये कौन सा पॉइंट है अभी हमें पता नहीं है, ये लाइन कौन सी हमें पता नहीं है, ठीक है। बट हाँ, फिगर तो ऐसे बनना चाहिए। If the focus of the parabola is 1 comma 2 and feet of perpendicular on any two tangents, तो कोई भी दो रैंडम टेंजेंट्स पहले हमने बना लेनी चाहिए, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक टेंजेंट ये है, ठीक है, और एक टेंजेंट यहां बना लेते हैं, चलो, ठीक है। Uh, foot of perpendicular, feet of perpendiculars on any two tangents to this parabola from focus are given to us. लेकिन अगर मैं यहाँ पे अपने फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप डालता हूं तो दिस मेक्स मी थिंक कि मेरा फोकस थोड़ा मैंने शिफ्ट कर लेना चाहिए और फोकस शायद यहाँ पे कहीं होना चाहिए to meet with the figure requirement. अगर आप यहाँ पे फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो तो आपको यहाँ पे उसकी वैल्यू कुछ दी हुई है। फुट ऑफ परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी दी है आपको यहाँ पे, एक तो दिया हुआ है थ्री बाई फोर के बराबर, टेंजेंट वन जो है लाल कलर की उसके ऊपर आपने फुट ऑफ परपेंडिकुलर डाला फोकस से तो आपको थ्री कॉमा फोर के बराबर मिल रहा है। एंड आपने दूसरी टेंजेंट के ऊपर फुट ऑफ परपेंडिकुलर डाला तो वो फुट ऑफ परपेंडिकुलर का कोऑर्डिनेट आपको, अ, फोर कॉमा सिक्स के बराबर मिल रहा है। Now what, then find the vertex of the parabola. आपको यहाँ पे parabola के वर्टेक्स के ऊपर कमेंट करना है। तो अभी यहाँ पर अगर आप अपनी प्रॉपर्टीज को नहीं जानोगे तो फिर तो ये सवाल होगा ही नहीं सॉल्व। ये प्रॉपर्टी बेस्ड ही क्वेश्चन है। प्रॉपर्टी क्या कहती है कि कोई सा भी parabola हो फर्क नहीं पड़ता, आप उसकी कोई सी भी टेंजेंट के ऊपर अगर फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप डालोगे तो जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर आएगा वो पक्के से उसी parabola के टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर लाई करेगा। ये प्रॉपर्टी अभी अभी हमने देखी है। तो इट गारंटीज कि ये जो पॉइंट दिया है ये टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर तो लाई कर रहा है। वैसे ही आपने दूसरी टेंजेंट उठा ली, तो किसी भी रैंडम parabola की कोई सी भी रैंडम टेंजेंट आप बना लो, फोकस से अगर उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप डालोगे तो जो परपेंडिकुलर ड्रॉप का फुट आएगा, foot of perpendicular, that will always lie on tangent at vertex. So it again guarantees कि ये भी पॉइंट आपका टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर लाई कर रहा है। मतलब मेरे पास टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर लाई करने वाले दो पॉइंट्स आ गए, ठीक है, A and B both lie on tangent at vertex. If I call this A and if I call this B, तो A and B lie on tangent at vertex. A इसको बोला है, बी इसको बोला है। तो मैं इन दोनों को ज्वाइन करते हुए अगर एक लाइन लिखूं तो वो लाइन जो है उससे मेरे पास टेंजेंट एट वर्टेक्स का इक्वेशन आ जाएगा। अगर मेरे पास में ये वर्टिकल लाइन की इक्वेशन आ गई, vertical in the sense figure में वर्टिकल, मेरे पास अगर ये वाली लाइन की इक्वेशन आ गई तो वर्टेक्स तक जाने के लिए अब मैं नेक्स्ट स्टेप क्या ले सकता हूं? इक्वेशन तो हम निकाल ही लेंगे। नेक्स्ट स्टेप हम ये ले सकते हैं कि फोकस से perpendicular drop on tangent at vertex always becomes vertex. Focus से perpendicular drop on tangent at vertex is our vertex. ठीक है, तो फिर से फुट ऑफ परपेंडिकुलर का फॉर्मूला हम इस्तेमाल करेंगे। Foot of perpendicular, image, angle bisector, ये सब जो बेसिक आइडियाज है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये सारे जो आइडियाज हैं ये हमने स्ट्रेट लाइन चैप्टर में ही पहले इसलिए पढ़ लिए क्योंकि आगे तो देखो आपको इस्तेमाल इनको करना ही पड़ता है। ठीक है, और स्ट्रेट लाइन में इसलिए भी थोड़े पीवाईक्यूज आपको कम मिलते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करोगे तो स्ट्रेट लाइन चैप्टर में प्योर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत कम मिलते हैं। अ, क्यों? क्योंकि अब जैसे ये का सवाल है, इसके अंदर टेस्ट हो गया कि आपको यहाँ पे स्ट्रेट लाइन के फंडे क्लियर है कि नहीं, तो यूजुअली सवाल आगे वाले चैप्टर्स के आते हैं, सर्कल्स और, अ, कोनिक्स के आते हैं, और उसके अंदर स्ट्रेट लाइन कहने के छुपा हुआ होता है। ठीक है, तो इस बात को नोटिस करके देखना थोड़ा सा। अ, तो मुझे यहाँ पर इक्वेशन ऑफ ए बी चाहिए, तो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ y minus y one, y minus y one is equal to m। M किसे निकलेगा? दिस माइनस दैट, मतलब six minus four upon this minus that, मतलब four minus three into x minus x one, x minus x one मतलब यहाँ पे थ्री ले लेते हैं, तो ये बन गया आपका वन, इस तरफ से कुछ नहीं जाएगा तो ये वाई माइनस फोर, ये बन गया आपका टू, अंदर टू मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा two x minus six. So that gives us our equation, uh, which is two x minus y minus two is equal to zero. This is equation of tangent at vertex. Two x minus y and minus two is equal to zero. तो अब मैं यहां पे बस क्या करना चाहता हूं, इस लाइन के ऊपर फोकस से परपेंडिकुलर ड्रॉप डालना चाहता हूं, और ये जो मेरे पास में परपेंडिकुलर ड्रॉप आएगा फोकस से, जिसका वैल्यू वन कॉमा टू के बराबर है, वही मेरा वर्टेक्स होना चाहिए। वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट के लिए यहां पर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉप डाल रहा हूं।
ठीक है, तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर यहाँ पर फिर से हम लगाते हैं अगर, तो क्या आएगा x minus x one upon a is equal to y minus y one upon b is equal to minus of a x one plus b y one plus c, मतलब ये हो जाएगा two minus two minus two upon कितना आ रहा है a square plus b square, मतलब ये हो जाएगा आपका पाँच के बराबर। ठीक है, सो टू और टू तो आपका यहाँ पे कैंसिल होगा, उसके बाद में यहाँ पर ये माइनस माइनस प्लस हो गया, आपको ओवरऑल यहाँ पे टू बाई फाइव मिल रहा है। तो एक बार आप x के लिए कैलकुलेशन कर लो और एक बार आप y के लिए कैलकुलेशन कर लो और चेक करो कि आपका फाइनल आंसर कितना बन रहा है। क्लियर है? Yes. How did you know P Q passes through? अच्छा, ये वाला डाउट तो मेरे ख्याल से मैंने क्लियर कर दिया। Okay, N I M C T exam के लिए सफिशिएंट होंगे लेक्चर्स? आयुष, वैसे तो ये आपके लेक्चर्स जो हैं वो JEE तक के लिए सफिशिएंट है, है ना, and N I M C T मेरे ख्याल से उसी का सबसेट आप मान सकते हो। ठीक है, तो आपको मोर देन सफिशिएंट है। आप यहाँ पे अगर बीच में आपको लगता है कि कुछ स्किप करना है तो स्किप भी कर दिया करो। ठीक है, एंड इट ऑलवेज डिपेंड्स कि आपको कॉन्सेप्ट कितने अच्छे तरीके से समझ में आए हैं। ठीक है, अगर समझ में आ रहे हैं कॉन्सेप्ट तो आप कोई सा भी पेपर दोगे तो क्लियर हो जाएगा। Nine by five and eight by five, okay, hopefully यही आपके आंसर्स आना चाहिए। अगर आप यहाँ पे x की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो ये कितना आ जाएगा one plus four by five which is equal to nine by five, correct. और अगर आप यहाँ पे y की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो कितना हो जाएगा ये two minus two by five, मतलब यहाँ पे eight by five. So nine by five comma eight by five is the vertex which we were looking for. लेकिन यहाँ तक आने के लिए जो हमने पापड़ बेले हैं वो समझ में आए, क्या क्या किया है हमने। यहाँ पर अगर आपको ये आइडिया लग जाता है कि यार परपेंडिकुलर ड्रॉप दिया है टेंजेंट के ऊपर, फोकस से दिया है, तो जो परपेंडिकुलर ड्रॉप गिरेगा वो टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर गिरेगा, मतलब आपको यहाँ पे टेंजेंट एट वर्टेक्स के ऊपर के दो पॉइंट्स गिवन है, तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। अदरवाइज यहाँ पर आपको लगता है कि डेटा थोड़ा सा कम है शायद क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। ठीक है, so properties are equally important, properties based जो क्वेश्चन होते हैं वो प्रॉपर्टीज से ही सॉल्व आपके अच्छे तरीके से हो पाएँगे। ठीक है, let us do one more property, है ना, one last property of the day, which is again very interesting result. Area of the triangle formed by three points on a parabola is twice the area of the triangle formed by the tangents at these points. आपको यहाँ पर तीन पॉइंट्स अगर मैं parabola के ऊपर दे दूँ तो या तो आप उनको डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो, है ना। आपको मैं यहाँ पे तीन पॉइंट्स parabola के ऊपर दे दूँ, एक पॉइंट P है, एक पॉइंट Q है और एक पॉइंट आपका R है। ठीक है, तो या तो आप इनको डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो तो आपको एक ट्रायंगल मिल जाएगा, तो ये एक ट्रायंगल पॉसिबल है। या फिर आप क्या करोगे, एक स्टेप मेहनत करोगे, क्या पहले P के ऊपर टेंजेंट बनाओगे, Q के ऊपर टेंजेंट बनाओगे, R के ऊपर टेंजेंट बनाओगे। जब ये काम करोगे तब भी आपके पास में एक ट्रायंगल बनेगा, क्योंकि दोनों टेंजेंट्स यहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, यहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, यहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, और इन तीनों की मदद से फिर से आपको एक बाहर parabola के बाहर एक ट्रायंगल बनते हुए मिलेगा। तो एक ट्रायंगल आपका यहाँ पर बनता है parabola के अंदर और एक ट्रायंगल आपका बनता है यहाँ पे parabola के बाहर।
और यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिजल्ट है जो आप इनमें देख पाते हो, इनके एरियाज में देख पाते हो, विच इज कि area of triangle of this PQR, ये जो PQR ट्रायंगल का एरिया है, area of triangle PQR, this is basically twice the area of triangle which is generated outside, let us call that ABC. अगर आप इसको ABC नाम दोगे तो ये रिजल्ट है जो आपको बेसिकली अभी याद करने के लिए हम बोल रहे हैं। Area of triangle PQR अगर आप यहाँ पे निकालते हो तो आपको पता चलेगा कि ये 2 times of area of triangle ABC है। मतलब अंदर वाला जो है उसका एरिया डबल है, बाहर वाला जो टेंजेंट्स की मदद से बना है उसका एरिया कम है। अंदर वाले का ज्यादा है, बाहर वाले का कम है। बस इतना से आपको अभी यहाँ पे प्रॉपर्टी याद रखना है। अ, इसका जो डेरिवेशन है, अ, उसको अगर आपको समझना है तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। So, uh, instead of, uh, going with the entire derivation, आप यहाँ पे इसको अपने पेंडिंग टास्क में ऐड कर सकते हैं कि जब भी आप यहाँ पे डिटर्मिनेंट्स अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे तो आप यहाँ पर मैं जो आपके डिटर्मिनेंट्स क्रिएट करके आपको दे रहा हूँ उनको आसानी से सॉल्व कर सकते हो और अपने आंसर तक पहुँच सकते हो, ठीक है। तो पहले तो आपको यहाँ पर, अ, एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला पता होना चाहिए which is for area of, area of triangle. अगर आपके पास में यहाँ पे एक ट्रायंगल है जिसके vertices x one y one, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री हैं, तो ये वाला नॉलेज तो आप बच्चों के पास में है कि हम डिटर्मिनेंट फॉर्मेट में उसको ऐसे कुछ लिख सकते हैं, half of x one y one one, x two y two one and x three y three one, है ना। हमने यहाँ पे स्टेयर मेथड और पता नहीं क्या क्या पढ़ा हुआ है। स्टेयर मेथड के फॉर्मेट पे भी हमने यहाँ पे अपने एक्सप्रेशंस को लिखा हुआ है और हमने क्वेश्चंस काफी किए हुए हैं यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल के। सही बात है। तो आपको ये वाला फॉर्मेट तो याद है, mod of half of, uh, determinant of x one y one one, x two y two one and x three y three one. What we need to identify is कि what are the values of PQR जो हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं and what are the values of ABC जो हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे अपने पैरामीटर्स अज्यूम करते हो T one, T two and T three for P, Q and R, अगर आप यहाँ पे P का कोऑर्डिनेट लिखते हो टी वन के टर्म्स में तो कितना आ जाएगा A T one square comma two A T one. अगर आप यहाँ पे Q लिखते हो इन टर्म्स ऑफ टी टू तो वो कितना आ जाएगा A T two square comma two A T two. और अगर आप यहाँ पे R लिखते हो in terms of T three तो कितना आ जाएगा A T three square comma two A T three. तो ये तीनों वैल्यूज अगर आप यहाँ पे यूज कर लो instead of x one y one, x two y two and x three y three और इसको सॉल्व करो तो आपके इसमें यहाँ पे area of triangle P Q R निकलेगा। लेकिन अगर आपको यहाँ पे ट्रायंगल एबीसी का अगर एरिया निकालना है तो what you will realise is कि आपके पास, अ, ये टी वन वाला एक टेंजेंट है और ये टी टू वाला एक टेंजेंट है।
ये T2 वाला एक टेंजेंट है। तो T1 वाला टेंजेंट और T2 वाला टेंजेंट जब इंटरसेक्ट होती हैं तो आपको यहाँ पे पॉइंट A मिलता है। तो क्या आप यहाँ पे point of intersection of tangents के साथ में ही हमने आज का डिस्कशन स्टार्ट किया था, आज का डिस्कशन एंड भी वहीं से कर रहे हैं। T1 T2 पे अगर आप टेंजेंट्स बनाते हो तो उसका इंटरसेक्शन पॉइंट कितना आता है, वो GMAM वाला फॉर्मूले की बात कर रहा हूं मैं। तो आप यहां पर मुझे बताओगे कि हाँ हाँ कुछ तो हमें याद आया, ये जो हमारे पास में A है इंटरसेक्शन पॉइंट है T1 T2 वाले टेंजेंट्स का, तो ये हो जाएगा आपके इसमें A T1 T2 comma A T1 plus T2, ठीक है। वैसे अगर मैं B को यहां पे ध्यान से देखूं तो B कौन कौन सी टेंजेंट्स का इंटरसेक्शन पॉइंट है, एक तो T3 वाले टेंजेंट का इंटरसेक्शन पॉइंट है और एक T1 वाले टेंजेंट का इंटरसेक्शन पॉइंट है। सो T1 और T3 की मदद से आपको यहां पर एक एक्सप्रेशन रेडी करना चाहिए। So A T1 T3 comma A T1 plus T3 ऐसा आपको दिखाई देगा। और वैसे ही C की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो C कैसे बनाए ध्यान से देखें, C बनाए यहाँ पे T2 वाली टेंजेंट और T3 वाली टेंजेंट की मदद से, ठीक है। सो यहाँ पर T2 और T3 इन्वॉल्व होंगे, A T2 T3 comma A T2 plus T3। अब ये जो आपके इसमें कोऑर्डिनेट्स आए हैं, अगर एक बार आप एबीसी वाले वैल्यूज यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे तो ट्रायंगल एबीसी के आंसर आएगा आपके इसमें, और अगर आप यहाँ पे PQR के वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे तो आपको ट्रायंगल PQR का यहाँ पे एरिया निकालते आएगा। And eventually you will reach at this particular conclusion कि आपका जो अंदर वाला ट्रायंगल का एरिया है it is twice the area of the बाहर वाला ट्रायंगल, बाहर वाला ट्रायंगल जो आपके यहाँ पे टेंजेंट्स की मदद से बना है, ठीक है। और इसको सॉल्व करने के लिए आपको पहले यहाँ पे थोड़ा सा डिटर्मिनेंट समझ लेना चाहिए, क्योंकि इसको सॉल्व करना तो बहुत आसान है, लेकिन जब मैं यहाँ पे बताना स्टार्ट करूंगा तो आपको लगेगा कि यार पता नहीं क्या चल रहा है, ठीक है। So don't be under the impression कि यहाँ पे कुछ भी डिफिकल्ट होने वाला है, है तो ये बहुत ही आसान, ठीक है। आपको यहाँ पर क्योंकि मल्टीपल टाइम्स चीजें कॉमन निकालते आ जाएंगी, आपको यहाँ पर रो ट्रांसफॉर्मेशन कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन करते आ जाएगा, and things will get simplified very very quickly, ठीक है। अगर कोई यहाँ पे जानता है डिटर्मिनेंट्स तो यहाँ पर बस वो अपने स्टेप्स करेगा और उसको यहाँ पे आंसर निकालते आ जाए। uh, यहाँ पर मैं एक चीज आपको लेकिन तब भी गाइड कर सकता हूं कि जब आप यहाँ पे uh, अपने आंसर्स कैलकुलेट करोगे तो PQR वाला जो आपका ट्रायंगल है उसका एरिया अल्टीमेटली आएगा कितना, तो इसका एरिया आपका उसमें बेसिकली आता है मॉड के अंदर a times of T1 minus T2, T2 minus T3 and T3 minus T1। काफी सिमेट्रिक सा एक एक्सप्रेशन आपके पास में आएगा, ठीक है। एक बार चेक भी कर लेना इसको। और अगर आप इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन को इस्तेमाल करते हो as inputs for x1 y1 x2 y2 and x3 y3, और इसको सॉल्व जब आप करोगे तो यहां पर बस आपको पता चलेगा कि यार यहां पर आपका जो एरिया है ट्रायंगल एबीसी का वो इसके कंपैरिजन में आधा आया है। यही तो हमें बेसिकली प्रूव करना है, जो प्रूव करना है वो बेसिकली सॉल्व होकर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या देखने के लिए मिलेगा कि ये तो आपके पास में ए बाई टू के साथ में T one minus T two, T two minus T three and T three minus T one है, ठीक है। And this is how you can prove कि यहाँ पर ये प्रॉपर्टी भी सही है, ऑब्वियसली सही है, है ना। हम थोड़ा सा यहाँ पर जो है, अ, शक की निगाहों से पहले चीज़ों को देखते हैं, फिर खुद से प्रूव करके हमें अच्छा लगता है कि हाँ हाँ सही बोल रहा है ये सामने वाला, ठीक है। So, uh, can you solve this JEE advance question? IIT JEE 2011 में सवाल आया था, न्यूमेरिक पैटर्न में सवाल आया था। Can you solve this question? जल्दी से बताओ। Yes, try it out everyone. One shot वाली फीलिंग आ रही है क्यों? अभी कितने, कितने समय का सेशन हो गया हमारा? अरे दो घंटे का सेशन हो गया क्या? चलो फिर हम यहाँ पे अभी एंड करते हैं, है ना। जल्दी से आले क्वेश्चन का आंसर दे दो, ओरल क्वेश्चन है। Yes yes, this is the last question that we are discussing. उसके बाद में आप आराम कर सकते हैं बिल्कुल। मुझे लगता है कि यहाँ पे और एक सेशन स्टार्ट हो गया होगा। नहीं, सेवन थर्टी को स्टार्ट करने वाले थे शायद अश्वानी सर। सो अभी आई गेस टाइम है थोड़ा सा हमारे पास। ऑलराइट, यस सेवन थर्टी। ये भी देखना पड़ता है कौन कौन सेशन ले रहे हैं, एंड ओवरलैपिंग तो नहीं हो रही। चलो तो यहाँ पर जल्दी से इस क्वेश्चन को एक बार जो है कंप्लीट करते हैं और हमारे यहाँ पे आंसर आ जाएगा, हमारे यहाँ पर जो है सेशन जो है एंड हो जाएगा। अ, फिर हम फिर से मिलेंगे नाइन थर्टी को मिलेंगे आपकी बार, एंड, uh, नाइन थर्टी को हमारा जो यूजुअल टाइम है jee live daily का, उसमें भी हम एक सेशन आज करेंगे, ठीक है। नॉर्मल का डिस्कशन वहाँ पर हम करने वाले हैं। अ, टेंजेंट्स का ऑलमोस्ट डिस्कशन हमारे यहाँ पे एंड हो गया है। अ, एक है तो होमवर्क क्वेश्चन डेफिनेटली मैं आपको देना चाहूंगा। Let this be the homework question JEE advance 2013। इसके पहले वाले लेक्चर में, अभी जो हमने आज के लेक्चर में, अ, जो क्वेश्चन डिस्कस किया that was from JEE advanced 2014। Now we are going to do question from JEE advanced 2013, ठीक है। तो आप यहाँ पे एडवांस के क्वेश्चन निपटा पा रहे हो बढ़िया तरीके से, और जो रिसेंट ईयर्स के क्वेश्चन हैं उनको हम पीवाईक्यू सेशंस में भी अलग से कवर करेंगे करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे लगभग सारे ही पीवाईक्यूज अपने एक ही सिंगल प्लेलिस्ट में देखने के लिए मिल जाएंगे, डोंट वरी। जैसे कि इसके पहले भी हमें देखने के लिए मिले हैं, वैसे ही आपको यहाँ पर भी सब कुछ मिल जाएगा। अ, रेगुलर लेकिन रहना इसके लिए काफी जरूरी है। यहाँ पर क्या आप ये रियलाइज कर पा रहे हो कि इस क्वेश्चन का आंसर 2 आएगा? इस क्वेश्चन का आंसर 2 आना चाहिए, क्योंकि यहां पर क्या बोल रहा है, consider a parabola y square is equal to eight x. बढ़िया बात है। Uh, let delta 1 be the area of the triangle formed by the points, by the end points of latus rectum. ठीक है, तो आपने यहाँ पे LR के एंड पॉइंट्स ले लिए। Uh, and point P which is half comma two, half comma two कहीं यहाँ पे आप इमेजिन कर लो हाफ कॉमा टू। तो इसकी मदद से आपका जो ट्रायंगल बना है इसका जो एरिया है वो ये कह रहा है कि इसको आप डेल्टा वन से रिप्रेजेंट करो। बढ़िया बात है। On the parabola and delta 2 be the area of the triangle formed by drawing the tangents at P and at the end points of latus rectum. तो भाई ये तो ये खेल गए, इन्होंने एक्चुअली जो प्रॉपर्टी है वही पूछ ली, लेकिन एक क्वेश्चन के फॉर्मेट में पूछ लिए। तो किसी को अगर यहाँ पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो वो सोचेगा कि यार ये तो बहुत बड़ा सवाल है, और जिसको प्रॉपर्टी पता है वो हंसेगा कि ये क्या पूछ लिया है ना। तो भाई दिमाग में आपकी सारी प्रॉपर्टीज वगैरह तो होना चाहिए, क्योंकि ये क्या बोल रहा है कि डेल्टा टू ये किस चीज को बोलेगा, delta two is the area of the triangle formed by drawing the tangents at P and the ends of L R. और ये जो आपको डेल्टा टू मिल रहा है ये बाहर वाला ट्रायंगल है ना, तो अभी तो अभी, अभी तो हमने यहाँ पर ये प्रॉपर्टी सीखी है कि delta one upon delta two यही तो दो के बराबर होता है। प्रॉपर्टी पूछ ली इन्होंने, बहुत कम बार हुआ है ऐसा, आईआईटी JEE में बहुत कम बार ऐसा हुआ है कि आपको यहाँ पे, अ, इतना डायरेक्ट सवाल पूछ लिया गया है। अ, लेकिन होता क्या है ना कि बच्चे पैटर्न वैटर्न देख के ही JEE advanced के पेपर में इतने ज़्यादा, अ, तंग होते हैं और परेशान होते हैं कि इतना बड़ा क्वेश्चन पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे, ये सोचेंगे कि यार ये तो प्रॉपर्टी है, उतने देर में तो उनका है ना ऐसा लगता है कि छोड़ते हैं वाला सवाल यार, अगला करते हैं, है ना। तो ये नहीं होना चाहिए, आपको थोड़ा सा यहाँ पर जो है पेपर देने की आदत होना चाहिए। You should be able to identify कि कौन से क्वेश्चंस करने लायक है, कौन से क्वेश्चंस एक्चुअली छोड़ने वाले हैं, ठीक है। और ये डेफिनेटली आपका करने वाला, करने लायक क्वेश्चन था। लेकिन अब यहाँ पे ये सोचो कि अगर किसी बच्चे को कोनिक सेक्शन पे कॉन्फिडेंस ही नहीं है, तो इवन if उसको अगर ये प्रॉपर्टी पता होगी ना, तब भी वो इसको सोचेगा यार मैं पहली बार में तो नहीं करता हूँ यार, पता नहीं क्या दिया है, parabola लिख दिया, parabola लिख दिया, पता नहीं मेरे से होगा कि नहीं होगा, तो मैं तो इसको बाद में करूंगा। इतना भी लो कॉन्फिडेंस किसी टॉपिक पे नहीं होना चाहिए। इतना तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ कुछ तो यहाँ पर देखी हुई सी लग रही है यार चीजें, इसको एक बार पढ़ के देखते हैं, और अगर आगे समझ में तो करेंगे, नहीं तो आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। थोड़ा कॉन्फिडेंस तो आपको हर टॉपिक के ऊपर इसलिए होना ही चाहिए, थोड़ा बहुत नॉलेज तो आपको हर टॉपिक के ऊपर इसलिए होना चाहिए ताकि अगर बहुत ही सिंपल बिल्कुल डायरेक्ट अगर थॉट अगर इन्वॉल्व है तो कम से कम वाले नंबर तो आप कमा पाओगे, ठीक है। So always be ready to, uh, secure marks from simpler questions, और इसलिए आपको टॉपिक तो यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कवर करने ही होते हैं, ठीक है। uh, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक से ये पूछने की नौबत नहीं आनी चाहिए आपकी, है ना, कि सर अब मेरे पास में समय नहीं बचा है लेकिन टॉपिक तो बहुत सारे बचे हैं, तो आप ही बता दो कि इंपॉर्टेंट कौन सा है, है ना। मतलब यहाँ पे ऑलरेडी काफी, अ, कम स्कोप है यहाँ पे, मतलब टॉप करने का स्कोप काफी कम है। अगर आप यहाँ पे खुद से ही ये सोच रहे हो कि मैं कुछ टॉपिक्स छोड़ के जाऊंगा तो टॉप कैसे करोगे फिर, है ना। तो यहाँ पे अंडर हंड्रेड वाले जो बच्चे सोचते हैं, अंडर फाइव हंड्रेड वाला जो यहाँ पे थॉट होता है हमारा जब हम JEE की प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे होते हैं, वो ऑलरेडी यहाँ पर जो है खत्म हो चुका है अगर आप ऐसे सवाल पूछ रहे हो तो, ठीक है। सो मेक श्योर कि आपको ऐसा पूछना ना पड़े। सिलेबस आपका यहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से आगे बढ़ रहा है, आप भी उसके साथ में आगे बढ़े, ठीक है। बैकलॉग क्रिएट नहीं होने दोगे तो ज्यादा बेहतर होगा। चलो तो आपके साथ में एक सवाल और है, हम यहाँ पे नाइन थर्टी पे जब मिलेंगे नेक्स्ट तो इस सवाल का डिस्कशन करेंगे और फिर अपना यहाँ पे नेक्स्ट, uh, टॉपिक स्टार्ट करेंगे which will be related to normal of parabola, ठीक है। I hope सभी बच्चों को यहाँ पर चीजें समझ में आ रही हैं अच्छे तरीके से। आज यहाँ पर मैराथन डे है हमारा, अ, आज के दिन में हमने यहाँ पे दो सेशंस कंप्लीट किए, एक सेशन और कंप्लीट करने वाले हैं। अ, मुझे लग रहा है कि इस तरह के कुछ सेशंस वैसे होना चाहिए, है ना। अ, आज मैं यहाँ पे प्लस के सेशंस के थ्रू पूरी तरह से फ्री था, संडे था, तो मैंने सोचा कि यहाँ पर यूटिलाइज कर लेते हैं अपने टाइम को और आपके साथ में इंटरेक्शंस भी हो जाएंगे और हमारा सिलेबस भी यहाँ पर थोड़ा सा बढ़िया तरीके से आगे प्रोसीड हो जाएगा, ठीक है। सो दैट इज इट। आपके साथ में यहाँ पे सभी एजुकेटर्स काफी मेहनत कर रहे हैं बच्चों, आप भी यहाँ पर मेहनत करें। Live daily dot M slash J के ऊपर आपको सारे यहाँ पे लेक्चर्स मिलेंगे। अगर आपको कुछ मिस हो गया तो यहाँ जाके आप इसको देख सकते हैं। और आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेना है then you are most welcome, क्योंकि हमारा तो रिकमेंडेशन हमेशा होता ही है, अ, कि इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म के बारे में अगर आपको पता है तो आपने ज्वाइन क्यों नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। If you think it is affordable आपके लिए, है ना, क्योंकि हर एक की अफोर्डेबिलिटी अलग-अलग होती है, तो अगर आपको लगता है कि हाँ आप लोग अफोर्ड कर सकते हैं देन आई कैन एश्योर कि ये काफी अच्छा प्लेटफॉर्म है। और यहाँ पर आपको लाइव एंड इंटरेक्टिव सेशंस के साथ साथ जो आपके यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, आपको यहाँ पर मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सपोजर मिलता है, आपको टेस्ट सीरीज मिलती है इंटीग्रेटेड, वो सारी चीजें आपको कहीं ना कहीं पुश तो करती हैं, बेटरमेंट की तरफ ही पुश करेंगी, कम तो नहीं होगा, ज्यादा ही होगा जो होगा, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि और इतने सारे रिसोर्सेस मिल गए तो अब <laughs> हमारा रैंक कम हो गया, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। अगर आप कुछ एडिशनल रिसोर्सेज इस्तेमाल करोगे तो आपको फायदा ही होगा। तो अगर आप यहाँ पे एक बार इसको एक्सप्लोर करोगे तो I guess that would be great. और आपके यहाँ पे मेरे ख्याल से जो रैंक्स है आपके सीनियर्स के वो तो अमेजिंग है ही है, हंड्रेड परसेंटाइल यहाँ पे अमेया, अमेया और भृतियन ने निकाल के दिखाया है। एंड, uh, uh, बहुत अमेजिंग लगता है यहाँ पर जब बच्चे इतना अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन तब भी यहाँ पर एक बात तो क्लियर है कि बच्चों की मेहनत यहाँ पे ज़्यादा ही इन्वॉल्व होती है। एजुकेटर्स एक पॉइंट तक ही हेल्प कर पाते हैं, उसके बाद में बच्चे जितनी मेहनत करते हैं उतना ही उनका रैंक इंप्रूव होता है। तो आप लोग भी यहाँ पर मेहनत करते रहें। आपको यहाँ पर जो एजुकेशन मिल रहा है that is of top notch quality, it is unmatched with anything that you have, you must have seen ever. And I can guarantee this, क्योंकि मैंने खुद ने यहाँ पर इतने सालों तक ऑफलाइन मोड में पढ़ाया था, and the lectures that I, I, I am able to create on this platform are way better than what I was able to teach when I was teaching offline. क्योंकि वहाँ पे होता क्या था कि, uh, उतनी रिसोर्सेज, मतलब यहाँ पर इतने अच्छे फिगर्स बनाने के या फिर इतने अच्छे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के पॉसिबिलिटीज ही नहीं होती थी। तो जितना भी अच्छा कर पाते थे करते थे, लेकिन उससे बेटर यहाँ पे हम कर पा रहे हैं, जहाँ पे हम बच्चों से पैसे लेते थे पढ़ने के लिए, अ, यहाँ पे हम फ्री में उससे बेटर दे पा रहे हैं। तो I am, I am definitely sure कि आपको यहाँ पे फायदा तो बहुत हो रहा होगा। अ, आप यहाँ पे अनअकैडमी की ऐप भी अपने पास में रखिए, क्योंकि यहाँ पर भी कई सारे फ्री रिसोर्सेज आप इस्तेमाल कर सकते हो, इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज, ठीक है। तो कई सारे आपके स्पेशल क्लासेस होते हैं जिसके अंदर आपको यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए मटेरियल मिल रहा है, आपके कई सारे एजुकेटर्स आपके साथ में टाइम स्पेंड करते हैं, आपकी प्रैक्टिस करवाते हैं और आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिल रही है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि, अ, यहाँ पे, अ, रिसोर्सेज जहाँ जहाँ से आपको मिल रहे हैं वो तो आपने पहले यूज करना स्टार्ट कर ही देना चाहिए। और अगर आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेना है then you are again, uh, open to that. आप यहाँ पे SAMEERLIVE के साथ में ले सकते हैं ताकि आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिल जाए। प्लस और आइकनिक में से आपको डिसाइड करना होगा और साथ साथ डिसाइड करना होगा कि कितने समय का सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पे लेना है। बहुत ही सिंपल आइडिया है, आप इससे भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ऐप्स जो हैं, अ, अपने लाइफ में इस्तेमाल कर चुके हैं, तो आई डोंट थिंक कि आपको यहाँ पर इस ऐप को, अ, यूज करने में ऐसा कोई इशू आएगा। It is very user friendly app. And मिलते हैं हम यहाँ पर अपने अगले सेशन में मिलते हैं। And, uh, let us, let us, uh, discuss normals in our next session. आपको यहाँ पर नॉर्मल का पहली बार एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन देखने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि सर्कल्स में तो नॉर्मल पता नहीं चलता कब आती है कब जाती है पता नहीं चलता, लेकिन यहाँ पर आपको नॉर्मल पता चलेगा। नॉर्मल आपको बहुत अच्छी तरीके से पता चलेगा कि अच्छा ये सब होता है नॉर्मल के क्वेश्चंस में, ठीक है। So let us meet in our next session at 9:30। Alright, so in 2 hours will be starting our next session. Take care बच्चों, बाय बाय।